हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल? Welcome to Unacademy NEET Toppers. My name is nitesh devnani और chemistry एजुकेटर एंड मेंटोर। सभी का स्वागत है यार sarthi batch में। sarthi batch में हम लोग complete physics, complete chemistry and complete biology आप लोगों को करा रहे हैं for NEET 2023 as well as 2024 aspirant, ठीक है। तो बहुत अच्छे से यार हमारा ये बैच चल रहा है, रेगुलर आपकी क्लासेस चल रही हैं, सारे सब्जेक्ट की चल रही हैं और बहुत अच्छे से आपकी प्रिपरेशन कराई जा रही है, ठीक है। mole concept बेटा आपका ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। This is lecture 6 of mole concept and this is last lecture, ठीक है। ये बेटा लास्ट लेक्चर तक हम लोग आ चुके हैं। आप लोगों का जो पहला चैप्टर है mole concept वो खत्म हो चुका है, ठीक है। तो एक्साइटेड हो? देखो ऐसे ही करके हमको चलना है ना, एक एक करके ऐसे सारे के सारे चैप्टर्स आप लोगों के खत्म होते जाएंगे एंड अल्टीमेटली आपका पूरा कोर्स फिनिश हो जाएगा, है ना, पूरा कोर्स आप लोगों का फिनिश हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आप लोग एक्साइटेड हो, I hope आप लोग आ, आ, जो पूरी प्रिपरेशन है उसको बहुत अच्छे से आगे की भी चैप्टर्स इसी तरीके से फॉलो करने वाले हो, ठीक है। मोटिवेशन लो मत होने देना, बहुत लंबा कोर्स है बेटा, है ना। ऐसा नहीं हो कि आ, थोड़ा टाइम हम और वेस्ट कर दे तो बेटा फिर हम लोगों को वन शॉट देखने पड़े, है ना। तो वो, वो बात की बातें हैं, वो रिवीजन पर्पस के लिए रहेंगे, but this is a very detailed course, this is a very detailed course, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, है ना, स्टार्ट करते हैं बेटा, फटाफट से चैप्टर को स्टार्ट करते हैं हम लोग, इस, इस चैप्टर को खत्म करते हैं हम लोग, और फिर कल से, कल से कौन सा चैप्टर स्टार्ट होने वाला है वो भी मैं आप लोगों को बताता हूं, ठीक है। चलिए सबसे पहले मुझे ये बताओ, सुनो ध्यान से ना, ये बहुत ही मेजर अनाउंसमेंट है। ncert बेटा आप लोगों ने एनरोल कर लिया है, I hope आप लोगों ने ncert में एनरोल कर लिया है। स्पार्टन कोड लगाना है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दूंगा, कमेंट सेक्शन में भी लिंक दूंगा। स्पार्टन कोड लगा के इस एग्जाम में एनरोल कर लो। इंडिया का लार्जेस्ट स्कॉलरशिप एग्जाम है, 3 लाख से ज्यादा स्टूडेंट ने ऑलरेडी एनरोल कर दिया है, तो एक हमको प्रिपरेशन का आइडिया मिलेगा। 100% तक स्कॉलरशिप आप लोगों को यहां से मिल सकती है। जो टॉप स्टूडेंट्स आएंगे उसको बेटा स्पेशल रैंकर्स ग्रुप में डाला जाएगा और उनमें टॉप एजुकेटर्स इंडिया के उन्हें गाइड करते हुए चलेंगे, ठीक है। और यूरो स्पेस सेंटर की ट्रिप भी आप जीत सकते हो। टेस्ट डेट क्या है बेटा, एट्थ अक्टूबर को भी है, फिफ्टींथ अक्टूबर को भी है। एक बेटा बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है, जो एट्थ अक्टूबर का टेस्ट है इसके रजिस्ट्रेशन की, इसके रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट डेट है बेटा वो सिक्स्थ अक्टूबर है। सिक्स्थ अक्टूबर के बाद आप एट्थ अक्टूबर वाले एग्जाम में नहीं बैठ पाओगे, नहीं रजिस्टर कर पाओगे। तो सिक्स्थ अक्टूबर तक आप लोगों को रजिस्टर करना ही करना है, ठीक है, ठीक है, है ना। This is very important.
बहुत बड़े मैग्नीट्यूड का यार ये एग्जाम हो रहा है, तो ये चीज आप लोगों को करनी है। और मुझे कमेंट में आप बताइएगा, मैं आप लोगों का एक प्रैक्टिस सेशन भी लगा दूंगा ना, जितने भी आपके जो ncert के प्रीवियस ईयर पेपर्स हुए हैं मैं पूरा वो आप लोगों को सॉल्व करवा दूंगा, ठीक है, पूरा मैं वो आप लोगों को सॉल्व करवा दूंगा यूट्यूब पर ही। अगर आपको ऐसा चाहिए तो कमेंट में मुझे जरूर बताना, ठीक है। लेकिन सिक्स अक्टूबर तक बेटा फटाफट से एनरोल कर लीजिए, स्पार्टन कोड लगाना है और एनरोल कर लेना है और प्रॉपर फिर अपनी प्रिपरेशन करनी है। मैं भी आप लोगों को पूरी हेल्प करूंगा इसकी प्रिपरेशन में, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, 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 ठीक है। हाँ जी, स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं हम लोग हमारे चैप्टर को। कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स पढ़ रहे थे, उसको कंटिन्यू करते हैं और फिनिश करते हैं। आज आप लोगों का बेटा लास्ट लेक्चर है इसका, आज आप लोगों का बेटा इसका लास्ट लेक्चर है। कल से, कल से बेटा हम लोग न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, देख लिया होगा आप लोगों ने, न्यू चैप्टर बेटा स्टार्ट कर रहे हैं which is states of matter. States of matter start कर रहे हैं बेटा कल से, है ना, स्टेट्स ऑफ मैटर स्टार्ट कर रहे हैं, कंटिन्यूएशन में है, mole concept के कंटिन्यूएशन में पढ़ना है हम लोगों को। तो स्टेट्स ऑफ मैटर कल से एक नया चैप्टर स्टार्ट हो रहा है। लगभग लगभग अगेन चार से पांच लेक्चर्स लगेंगे, छोटा चैप्टर है, छोटा चैप्टर है, चार से पांच लेक्चर्स में इसे मैं पूरा खत्म करवा दूंगा, ठीक है, इसे मैं पूरा आप लोगों को खत्म करवा दूंगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, है ना। स्टेट्स ऑफ मैटर है, स्टेट्स ऑफ मैटर है, आप लोगों का पूरा फिनिश हो जाएगा चार से पांच लेक्चर में। मोल के बाद प्रॉपर सीक्वेंसिंग में अगर हम पढ़ें तो स्टेट्स ऑफ मैटर बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और बहुत कंटिन्यूएशन में, कंटिन्यूएशन में है, ठीक है, ठीक है। आप लोग बेटा पढ़ते जाइए, सारे चैप्टर्स एक एक करके आते जाएंगे, सारे चैप्टर्स एक एक करके आते जाएंगे, तो आप लोग बस रेगुलरली पढ़ते जाइए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं बेटा, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए, सुनिए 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 सुनिए, यहाँ देखो बेटा, यहाँ देखो, ऑर्गेनिक आ जाएगा बेटा, ऑर्गेनिक भी आ जाएगा, ऑर्गेनिक भी आ जाएगा ना, इसी हफ्ते मैं आपको ऑर्गेनिक का भी बता दूंगा, ठीक है, इस हफ्ते मैं ऑर्गेनिक का भी आपको बता दूंगा, ठीक है। यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ बेटा, यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, ठीक है। यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ देखो, मुझे फटाफट से चैट सेक्शन में बताइए, मुझे फटाफट से चैट सेक्शन में बताइए, क्या हमने परसेंटेज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम पढ़ लिया था? हाँ या ना? यस और नो, यस और नो, यस और नो। क्या हमने परसेंटेज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम पढ़ लिया था? बिल्कुल पढ़ लिया था, बिल्कुल पढ़ लिया था। क्या हम लोगों ने परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम पढ़ लिया था? बिल्कुल पढ़ लिया था। ये प्रीवियसली हमने प्रीवियस वीडियो में ये दो कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स पढ़ ली थी, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। तीसरी कॉन्सेंट्रेशन टर्म देखो, तीसरी हमको पढ़नी है परसेंटेज वेट बाय वेट। थोड़ा आप लोगों से बेटा सवाल जवाब हो जाए, देखें आप लोग पहले का रिवाइज कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। मुझे ये बताओ, मुझे ये बताओ चैट सेक्शन में, ये जो डब्ल्यू होगा किसका होगा? सल्यूट का होगा, सॉल्वेंट का होगा, सोल्यूशन का होगा? फटाफट से बताइए। हाँ जी, ये जो पहला न्यूमरेटर होता है ये किसका होता है?
ये बेटा हमेशा किसका होता है? सल्यूट का होता है। ये हमेशा किसका होता है बेटा? सल्यूट का होता है। जो डिनोमिनेटर होता है, ये डिनोमिनेटर किसका होगा बेटा? सॉल्यूशन का। डिनोमिनेटर किसका होगा बेटा? सॉल्यूशन का होगा। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। तो फॉर्मूला बनता हुआ दिख रहा है, क्या दिख रहा है? परसेंटेज वेट बाय वेट। क्या फॉर्मूला है? वेट किसका? सल्यूट का, अपॉन वेट किसका? सॉल्यूशन का, इनटू क्या कर दो बेटा? 100 से मल्टीप्लाई कर दो। 100 से क्यों? अरे परसेंटेज है ना यार, परसेंटेज हमेशा कितने में से निकलती है? परसेंटेज हमेशा कितने में से निकलती है? 100 में से निकलती है। बहुत अच्छी बात है सर, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। अच्छा यहां देखो बेटा, यहां देखो, देखो सपोज करो, सपोज करो कहीं पे भी लिखा हुआ है 30% weight by weight, 30% weight by weight लिखा हुआ है, 30% वेट बाय वेट लिखा हुआ है, तो उसका मतलब क्या है? फील आनी चाहिए, देखो अंदर से फील आना चाहिए। 30% वेट बाय वेट का क्या मतलब है कि 30 ग्राम सल्यूट प्रेजेंट है, प्रेजेंट है 100 ग्राम सोल्यूशन में, 100 ग्राम सोल्यूशन में। देखो ध्यान से, अगर आप 100 ग्राम सोल्यूशन ले लो तो उसमें 30 ग्राम क्या होगा? सल्यूट होगा। इसका मतलब होता है 30% W by W, 30% W by W। अब देखो इतनी हमको नॉलेज, इतनी हमको समझ बेटा डेवलप हो चुकी है कि अगर बेटा 100 ग्राम का सोल्यूशन है उसमें से 30 ग्राम सल्यूट है तो ऑब्वियसली, ऑब्वियसली आपका जो सॉल्वेंट होगा वो कितना होगा बेटा? 70 ग्राम होगा। ये सही बात है या नहीं है? सही बात है या नहीं है? सही बात है या नहीं है? बिल्कुल है, बिल्कुल है। अरे 30 ग्राम, 30 ग्राम सल्यूट है, 70 ग्राम सॉल्वेंट है, तब जाके 100 ग्राम सोल्यूशन बनेगा ना, तब जाके 100 ग्राम सोल्यूशन बनेगा। बिल्कुल करेक्ट है। तो क्या मैं यहां पे लिख सकता हूं, क्या मैं यहां पे लिख सकता हूं कि वेट किसका? सल्यूट का, वेट किसका? सॉल्वेंट का, इज इक्वल्स टू वेट किसका? सॉल्यूशन का। ठीक है, ठीक है, ठीक है, सही है, सही है, सही है, सही है, सही है, सही है। देख लो, देख लो, देख लो, देख लो, देख रहे हो बेटा कितने बच्चे लाइव बैठे हैं? हम्म, देख रहे हैं आप लोग? मतलब रेगुलर पढ़ाने की कोई भी इंपॉर्टेंस नहीं है। यूट्यूब पे बेटा रेगुलर पढ़ाना इसका मतलब, इसका मतलब आप गलती कर रहे हो, है ना। यूट्यूब पे बेटा अगर रेगुलर पढ़ाते हैं तो इसका मतलब यह है कि गलती कर रहे हो सर। इतना अच्छा कंटेंट जो हम लोगों को इतने सारे पैसे देके मिलता है वो सर आप यूट्यूब पे फ्री में पढ़ा रहे हो, हम तो नहीं देखेंगे, हम तो नहीं देखेंगे सर, है ना। और फिर सवाल पूछेंगे इज दिस सफिशिएंट, है ना। ये सवाल भी तो बेटा कितना कॉमन है, इज दिस सफिशिएंट, है ना।
फेस्टिवल सीजन चल रहा है सर अभी तो, अभी तो सर डांडिया खेलने जाएंगे, टाटा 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 टाटा। NEET किसको पड़ी है सर? अरे NEET कर लेंगे सर, पांच साल के बाद कर लेंगे, इसमें क्या हो गया, जब व्हाइट दाढ़ी आ जाएगी है ना, व्हाइट बाल हो जाएंगे तब कर लेंगे सर NEET, इसमें क्या हो गया, अभी तो डांडिया खेलने दो हमारी, अभी तो हमारी डांडिया की उम्र है, डांडिया नहीं आएगा तो गरबा खेल लेंगे, है ना। फेस्टिव सीजन चल रहा है, फेस्टिव सीजन चल रहा है बेटा, हम भी मना लेते हैं फेस्टिव फेस्टिवल, है ना, हम लोग भी मना लेते हैं बेटा फेस्टिवल। हाँ कब करेंगे बेटा, कब सिलेक्शन लोगे, <clears throat> है ना, कब सिलेक्शन लोगे? देखो इस तरीके से नहीं चलता है ना, इस तरीके से नहीं चलती है, इस तरीके से नहीं चलती है। जो बेटा ताली बजती है वो दोनों हाथ से बजती है ना, है ना। स्टूडेंट नहीं आएगा तो बेटा हम हवा को तो पढ़ाएंगे नहीं, हम लोगों को बेटा स्टूडेंट चाहिए पढ़ाने के लिए, हम लोगों को स्टूडेंट चाहिए पढ़ाने के लिए ना। तो मेक श्योर रेगुलरली आइए आप, है ना, मेक श्योर रेगुलरली आइए आप, है ना, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए चलिए चलिए, ऑलराइट। ये समझ में आ गया, परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू समझ में आ गया, परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू समझ में आ गया, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। तो तीन कॉन्सेंट्रेशन टर्म हमने पढ़ ली है, ठीक है, तीन कॉन्सेंट्रेशन टर्म हम लोगों ने पढ़ ली है। आगे आ जाओ, आगे आ जाओ, आगे आ जाओ, नेक्स्ट कॉन्सेंट्रेशन टर्म क्वेश्चन करते हैं अभी इन पे, है ना, क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन करते हैं इन पे, है ना, अभी क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट है आपकी जो कॉन्सेंट्रेशन टर्म है वो है बेटा mole fraction. Next concentration term क्या है बेटा, mole fraction. Next concentration term is mole fraction. सुनिएगा बड़े ध्यान से, इंपॉर्टेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। हाँ बिल्कुल, जो लाइव बैठे हैं वो तो, वो तो रेगुलर है ही, बिल्कुल है रेगुलर, है ना, लेकिन उनसे बात करी जा रही है जो लाइव नहीं आते हैं, है ना, जिनको बेटा पंद्रह दिन में NEET क्लियर करना है ना, उन, उनसे काम नहीं होएगा बेटा, उनसे काम नहीं होएगा, ठीक है, ठीक है। चलिए चलिए चलिए, यहां देखिए मोल फ्रैक्शन है ना, मोल फ्रैक्शन क्या होता है, सबसे पहले ये देखो मोल फ्रैक्शन को हम लोग बेटा रिप्रेजेंट किससे करते हैं, एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे करते हैं बेटा, एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं मोल फ्रैक्शन को, बिल्कुल सही है। अब देखो मोल फ्रैक्शन होता क्या है, सुनिएगा ध्यान से, सुनिएगा ध्यान से। मोल फ्रैक्शन क्या होता है, it is basically ratio of total number of moles, it is ratio of, it is ratio of total नहीं, it is ratio of number of moles of a substance. सुनिएगा ध्यान से, है ना, अभी, अभी बताता हूं मैं, मैथमेटिकली भी लिख के बताता हूं, अभी मैथमेटिकली भी लिख के बताता हूं। It is basically ratio of number of moles of a substance to total moles, to total moles, to total moles. सही है, यहां पे देखिए, यहां पे देखिए, यहां पे देखिए, मोल फ्रैक्शन किसी भी सब्सटेंस का निकालना है, मोल फ्रैक्शन किसी भी सब्सटेंस का निकालना है तो कैसे निकालोगे, खुद के मोल्स रख दो बेटा न्यूमरेटर में, खुद के मोल्स रख दो बेटा न्यूमरेटर में। कैसे, number of moles of a substance, अपॉन टोटल मोल्स रख दो बेटा डिनोमिनेटर में, टोटल मोल्स रख दो बेटा डिनोमिनेटर में। इस तरीके से निकलते हैं आप लोगों के, इस तरीके से निकलते हैं मोल फ्रैक्शन। कैसे निकलता है? खुद के मोल्स न्यूमरेटर में, टोटल मोल्स डिनोमिनेटर में, खुद के मोल्स न्यूमरेटर में, टोटल मोल्स डिनोमिनेटर में। ऐसे होता है आपका मोल फ्रैक्शन, ये होता है आपका मोल फ्रैक्शन। अब सुनना ध्यान से, हमें, मुझे ये बताओ सोल्यूशन में कितने कंपोनेंट होते हैं, मुझे ये बताइए, मुझे ये बताइए, मुझे ये बताइए, मुझे ये बताइए। सोल्यूशन है जो आपका, हम लोग कौन सा सोल्यूशन पढ़ते हैं, हम लोग कौन सा सोल्यूशन पढ़ते हैं, हम लोग कौन सा सोल्यूशन पढ़ते हैं, ये बताओ मुझे फटाफट से। हम लोग कौन सा सोल्यूशन पढ़ते हैं बेटा? बाइनरी सोल्यूशन पढ़ते हैं, हम लोग बाइनरी सोल्यूशन पढ़ते हैं। उसमें बेटा ए का सोल्यूट होता है, हाँ जी सर, ए का सॉल्वेंट होता है, बिल्कुल अच्छी बात है सर, बिल्कुल अच्छी बात है। अब देखो ये जनरल कन्वेंशन है, है ना, ये जनरल कन्वेंशन है कि सॉल्यूट को, सॉल्यूट को आप लोग बी से रिप्रेजेंट करते हो, सॉल्वेंट को आप लोग ए से रिप्रेजेंट करते हो, कन्वेंशन है ना। और आपका मन करे तो उल्टा भी कर देना, कोई दिक्कत की बात नहीं है ना बेटा। वो थी ना हेरा फेरी मूवी थी ना जिसमें अक्षय कुमार करते हैं, तो वो भी आप कर सकते हो, ए और बी इधर उधर कर सकते हो आप, है ना, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पर लेकिन जनरल कन्वेंशन है कि सॉल्यूट को बी से रिप्रेजेंट करते हैं, सॉल्वेंट को ए से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है सर, ठीक है। अच्छा सपोज करो इसके मोल्स मैं बोल देता हूं एनबी, इसके मोल्स हो गए बेटा एनबी। सपोज करो इसके मोल्स बोल देता हूं बेटा एनए, बिल्कुल सही, दोनों के मोल्स बोल दिए एनबी और एनए, ठीक है, दोनों के मोल्स बोल दिए बेटा एनबी और एनए, ठीक है। इसका मोल फ्रैक्शन क्या हो जाएगा बेटा, एक्सबी हो जाएगा। मोल फ्रैक्शन किससे रिप्रेजेंट करते हैं, मोल फ्रैक्शन किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एक्स से करते हैं। मोल फ्रैक्शन किससे करते हैं बेटा, एक्स से करते हैं। गिरधर जी ऑर्गेनिक की सीरीज आ जाएगी, है ना, इसी वीक में मैं आपको बता दूंगा कि ऑर्गेनिक हम लोग कैसे कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है। परेशान मत हो, परेशान मत हो। रितिका बेटा वो भी आ जाएगा, स्पैम मत करो बेटा, आप लोग पढ़ने वाले बच्चे हो, है ना, आप लोग बेटा पढ़ने वाले बच्चे हो, आप लोग बेटा रेगुलर आने वाले बच्चे हो। स्पैम करके जो करंट मैं आपको अभी पढ़ा रहा हूं आ, उस टॉपिक को समझने में ध्यान लगाओ, ठीक है। स्पैम मत करो, स्पैम मत करो, आ जाएगा, आ जाएगा, सारी आ जाएगा। आ रहे हैं ना बेटा, रोज रात को आठ बजे प्रकट हो जाते हैं ना कि आ जाओ आज ये पढ़ते हैं, तो बेटा ऑर्गेनिक भी पढ़ा देंगे। ऑर्गेनिक से कोई दुश्मनी थोड़ी ना है कि नहीं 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 ऑर्गेनिक अब नहीं पढ़ाएंगे, दुश्मनी थोड़ी ना है, नहीं ना। तो जब प्रकट हो रहे हैं बेटा, रेगुलरली प्रकट हो रहे हैं, तो वो हो जाएगा, सारी चीजें हो जाएंगी, है ना। थोड़ा सा सब्र रखो, जो पढ़ाया जा रहा है उस पर फोकस करो और धीरे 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 फिर सारी चीजें आ जाएंगी, है ना, ठीक है, ठीक है, ठीक है, है ना। अगर मैं नहीं आ रहा हूं तो मेरे पे आप बोलो कि नहीं नहीं सर आप तो आ ही नहीं रहे हो, आप तो पता नहीं कहां गुम हो गए हो। बेटा रेगुलरली आ रहे हैं, आठ बजे प्रकट हो जाते हैं, है ना, आपके सामने अलग अलग चैप्टर लेके आ रहे हैं, तो ऑर्गेनिक भी आ जाएगी, ऑर्गेनिक भी आ जाएगी, ठीक है। चलो।
मोल फ्रैक्शन इसका क्या बोल दिया, एक्स बी बोल दिया। कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे? खुद के मोल्स अपॉन टोटल मोल्स, खुद के मोल्स अपॉन टोटल मोल्स। तो देखो खुद के मोल्स कितने हैं बेटा, एन बी। टोटल मोल्स कितने हैं बेटा, N A plus N B. बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। अरे टोटल मोल्स तो N A plus N B होंगे ना। टोटल मोल्स तो दोनों को ऐड कर दो, सॉल्यूट के मोल्स ऐड कर दो, सॉल्वेंट के मोल्स ऐड कर दो, बिल्कुल सही है। सॉल्वेंट का मोल फ्रैक्शन मैं बोल देता हूं, सॉल्वेंट का मोल फ्रैक्शन बोल देता हूं बेटा एक्स ए, बिल्कुल सही है। कैसे निकालोगे? खुद के moles N A upon total moles N A plus N B. देखो जरा, देखो जरा, देखो जरा, सही बात है, सही बात है। खुद के मोल्स न्यूमरेटर में रखा करो, टोटल मोल्स कहां रखा करो, डिनोमिनेटर में। तो ऐसे निकलता है मोल फ्रैक्शन। अब जरा यार एक काम करो, है ना, थोड़ा मैथमेटिक्स का काम है, एक्स ए और एक्स बी को जरा ऐड करना, एक्स ए और एक्स बी को जरा ऐड करना। तो जैसे ही आप एक्स ए और एक्स बी को ऐड करोगे, जैसे ही आप एक्स ए और एक्स बी को ऐड करोगे, तो आप ध्यान से देखो, डिनोमिनेटर तो कॉमन है, डिनोमिनेटर तो कॉमन है, डिनोमिनेटर तो कॉमन है, ऊपर आएगा बेटा एन बी और प्लस एन ए, तो क्या कैंसिल आउट हो जाएंगी चीजें? क्या कैंसिल आउट हो जाएंगी चीजें? यहां पे देखो ना आप, जब डिनोमिनेटर तो कॉमन है दोनों में, हाँ जी सर, ऊपर बेटा एन बी आएगा प्लस एन ए आएगा और नीचे भी क्या है एन बी प्लस एन ए, तो कैंसिल आउट हो जाएंगी चीजें। तो X A plus X B कितना आ रहा है, वन आ रहा है। X A plus X B कितना आ रहा है, वन आ रहा है, वन आ रहा है, बिल्कुल सही है सर बात। X A plus X B कितना आ रहा है, वन आ रहा है। अच्छा सर सुनना आप ध्यान से बात, सोल्यूशन था, हाँ जी, एक सॉल्यूट था एक सॉल्वेंट था। अगर मैंने इंडिविजुअल मोल फ्रैक्शन ऐड करा, एक्स ए क्या है, मोल फ्रैक्शन सॉल्वेंट का, एक्स बी क्या है, मोल फ्रैक्शन सॉल्यूट का, ऐड किया तो वैल्यू कितनी आई, वन आई। वैल्यू कितनी आई, वन आई। सपोज करो तीन कंपोनेंट होते, हो सकते हैं कि तीन कंपोनेंट, तीन कंपोनेंट हो सकते हैं क्या, तीन कंपोनेंट हो सकते हैं क्या? बिल्कुल हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। सपोज करो एक्स ए है, सपोज करो तीन कंपोनेंट है, कौन कौन, ए बी है, बी बी है और सी बी है, बिल्कुल सही है। इसका मोल फ्रैक्शन हो गया एक्स ए, इसका मोल फ्रैक्शन हो गया एक्स बी, इसका मोल फ्रैक्शन हो गया एक्स सी। तीनों को ऐड करो, तीनों को ऐड करो, तीनों को ऐड करो, तो क्या आएगा, वन आएगा। मतलब इंडिविजुअल मोल फ्रैक्शन जब आप ऐड करते हो तो वैल्यू कितनी आती है, वन आती है। वैल्यू कितनी आती है, वन आती है। सपोज करो दस कंपोनेंट है, कोई दिक्कत नहीं, दस हो ना, कोई कोई दिक्कत नहीं, दस हो, दस कंपोनेंट है, सबका मोल फ्रैक्शन मैंने बोल दिया बेटा X one, X two, X three, X four up to X ten. सबको ऐड करो बेटा, सबको ऐड करो, X one plus X two plus X three and so on up to X ten. Value कितनी आएगी बेटा, वन आएगी। जब इंडिविजुअल मोल फ्रैक्शन सबके ऐड करोगे तो वैल्यू कितनी आती है, वन आती है। वैल्यू कितनी आती है, वन आती है। बोलो आया समझ में? वीडियो को फटाफट से लाइक करके बताएंगे कि हाँ सर दिमाग में घुस गया है, समझ में आ गई है बात, सही है, सही है। इंडिविजुअल मोल फ्रैक्शन क्या आते हैं, वन आते हैं। इंडिविजुअल मोल फ्रैक्शन क्या आता है, वन आता है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। सवाल करें, देखो ये तो थ्योरी की बात हो गई है ना, ये तो बेटा थ्योरी की बात हो गई। सवाल करें, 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 आज सवाल करते हैं, ठीक है, सवाल करते हैं। यहाँ देखो बेटा, यहाँ करते हैं ना, सवाल करते हैं। चलिए, सवाल ये है कि 30 gram of urea is mixed with, mixed with 45 gram of water, ठीक है सर। फाइंड बोल रहा है, फाइंड करो, ठीक है, बोल रहा है फाइंड करो, दो पार्ट बोल रहा है, दो पार्ट बोल रहा है। पहला बोल रहा है percentage weight by weight urea का, सेकंड पार्ट बोल रहा है मोल फ्रैक्शन, दोनों का, यूरिया का भी और पानी का भी। चलो, हाँ जी, हाँ जी, ये दिल मांगे मोर ना, हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए करिए, चलिए करिए, करिए, करिए। दिल ना लगाए कोई, करो करो करो, चलो बताओ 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 बताओ। 30 ग्राम यूरिया है, 45 ग्राम पानी है, बोल रहा है फाइंड, दो चीजें बता रखी हैं, फाइंड दो चीजें बोल रखी हैं, बोलो करो, निकालो निकालो निकालो, ठीक है। हम्म, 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 हम्म। सबसे पहले क्या करो, percentage, percentage W by W बोल रहा है, परसेंटेज डब्ल्यू बाय डब्ल्यू बोल रहा है। परसेंटेज वेट बाय वेट कैसे निकालते हो? वेट किसका, सल्यूट का, अपॉन वेट किसका, अच्छा ऊपर बेटा सल्यूट आएगा है ना, क्या कर रहे हो यार, गलती काहे करते हो, ठीक है। नीचे क्या आएगा बेटा, वेट सॉल्यूशन इनटू 100। बोलो ये फॉर्मूला था या नहीं था, ये फॉर्मूला था या नहीं था, ये फॉर्मूला था या नहीं था? बिल्कुल था सर, बिल्कुल था, बिल्कुल था, बिल्कुल था। अब यहां देखो वेट सल्यूट का कितना है, देखो 30 ग्राम दे रखा है यूरिया, कितना दे रखा है बेटा, 30 ग्राम दे रखा है, ये रहा 30 ग्राम। सोल्यूशन का कैसे निकालोगे, सोल्यूशन का कैसे निकालोगे, सोल्यूशन का यार ये देखो ये सॉल्यूट है और ये सॉल्वेंट है, ऐड कर दो। सोल्यूशन का मास कैसे निकालते हैं, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट ना, तो कर दो ना भैया 30 प्लस 45 और क्या कर दो, 100 से मल्टीप्लाई कर दो, 100 से मल्टीप्लाई कर दो, तो आंसर क्या आ रहा है, आंसर क्या आ रहा है, 40% आ रहा है, 40% आ रहा है, बताइए 40% आ रहा है, अरे हाँ या ना, हाँ या ना, 40% आ रहा है क्या, 40% आ रहा है। ये पहला पार्ट हो गया बेटा, ये पहला पार्ट हो गया।
सही है। नेक्स्ट पार्ट करें, नेक्स्ट पार्ट करें, नेक्स्ट पार्ट करें। क्या बोल रहा है, मोल फ्रैक्शन बताओ। तो आओ जरा यहां देखो क्या क्या बोल रखा है। 30 ग्राम कौन है बेटा, यूरिया है। यूरिया का फॉर्मूला ध्यान है, यूरिया का फॉर्मूला ध्यान है? अरे नहीं सर, हम तो भूल जाते हैं, है ना, गजनी है हम। कौन है हम? हम गजनी हैं, है ना। आप आगे का पढ़ाते जाओ, हम पीछे का भूलते जाएंगे। क्या होता है यूरिया का फॉर्मूला? यूरिया होता है बेटा N H two C O N H two, ये होता है बेटा यूरिया का फॉर्मूला, ठीक है। मोलर मास 60, याद रखो, है ना, मोलर मास कितना, 60, याद रखो, ठीक है। यहां से फटाक क्या करो, मोल्स निकाल लो, यूरिया के मोल्स निकालो, यूरिया के मोल्स निकालो। कैसे निकालोगे? Given mass upon molar mass. Given mass कितना है 60, मोलर सॉरी 30, मोलर मास कितना है 60। क्या मोल्स हाफ आ चुके हैं? क्या मोल्स हाफ आ चुके हैं? बिल्कुल सही है। ऐसे ही बेटा मोल्स पानी के निकाल दो, कैसे? गिवन मास 45, मोलर मास 18, कितने आ गए बेटा? 5/2 आ गया। 9 से काटो ना बेटा, 9 से काटो, 9 से बेटा कट्टा पिट्टी करो, कट्टा पिट्टी करो बेटा, 9 से, यहां बेटा 5, यहां बेटा 2, सही है, सही है, सही है, बिल्कुल सही है। अब आ जाओ यहां देखो, अब यहां देखो, मोल फ्रैक्शन निकालना है किसका? यूरिया का। मोल फ्रैक्शन निकालना है यूरिया का, कैसे? खुद के मोल्स, यूरिया के मोल्स रखो न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में टोटल मोल्स, डिनोमिनेटर में टोटल मोल्स, आया ना, आया ना, आया ना। खुद के मोल्स कितने हैं यूरिया के? हाफ है। खुद के मोल्स कितने बेटा यूरिया के? हाफ है। और डिनोमिनेटर में half plus five by two, five by two, five by two, सही है। तो यहां पे देखो ये क्या बन रहा है, ऊपर तो बेटा हाफ बन रहा है, नीचे बेटा 2 एलसीएम लेना, 1 प्लस 5 6, तो 2 से 2 कैंसिल, काटे पीटी करो बेटा, काटे पीटी करो, 2 से 2 कैंसिल और 1/6 बच गया, तो कितना आ गया बेटा? 1/6 आ गया। बोलो हाँ या ना? अरे बोलो यार, आवाज नहीं आ रही बेटा आप लोगों की, आवाज नहीं आ रही बेटा आप लोगों की, क्या हो गया? हम्म, आवाज नहीं आ रही बेटा आप लोगों की। 1/6 आ गया, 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 है ना। अच्छा ये बताइए, ये बताइए, एक है बेटा यूरिया और एक है बेटा पानी, तो क्या हमको ये पता है number of moles, sorry mole fraction urea का प्लस मोल फ्रैक्शन पानी का, इसकी वैल्यू 1 होगी? अरे होगी क्या? अरे अरे बताओ यार, इंडिविजुअल मोल फ्रैक्शन ऐड करते तो वैल्यू कितनी होती है? 1 होती है, सही है। यूरिया का मोल फ्रैक्शन आया 1/6, ये आया बेटा 1/6। पानी का नहीं पता, अरे वो ही तो निकालना है, इक्वल्स टू 1, तो मोल फ्रैक्शन पानी का कितना आ रहा है? 1 माइनस वन बाय सिक्स, और ये कितना होता है बेटा? 5/6। तुझसे दिल ना लगा है, सही है ना, बताओ जी। हम्म, chemistry कितनी अच्छी है बेटा, देख रहे हो chemistry कितनी अच्छी है, कैसे कोई इससे दिल ना लगाए बताओ, है ना। ठीक है, आ गया समझ में, आ गया समझ में, आ गया समझ में। एक और क्वेश्चन दें, एक और क्वेश्चन दें, एक और क्वेश्चन दें, एक और क्वेश्चन दें, है ना, एक और क्वेश्चन देते हैं, ठीक है। हंसने लग जाते हो यार तुम लोग, आज chemistry आसान लग रही है। अरे धीरे धीरे देखो कैसे चैंपियन बनाते हैं यार तुम्हें। हम्म, कमेंट में लिख के जाओगे कि फेवरेट सब्जेक्ट chemistry है सर हमारा, आप, है ना, जब से सर आप से पढ़ने लगे हैं तब से chemistry ही chemistry पढ़ते हैं सर। सुबह chemistry, रात को chemistry, दिन में chemistry, शाम को chemistry, है ना। दिल मांगे मोर, हाँ बिल्कुल। हम्म, 180 आ जाए बहुत है, अच्छा बहुत अच्छी बात है, सही बात है, सही बात है, है ना। 180, अरे 180, 180 तो आ ही जाएँगे यार, 180 में क्या दिक्कत है, ठीक है। उससे ऊपर आ जाए तो बताना कभी मेरे को, है ना। चलिए चलिए क्वेश्चन करो। अच्छा सिपुन जी बहुत सही यार, बीएससी chemistry कर रहे हैं। हम्म, बताओ, find the mole fraction of solute of 30% weight by weight NaOH। चलिए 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 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे बेटा, ये अच्छा सवाल है, स्टार मार्क कर देते हैं बेटा, है ना, स्टार मार्क कर देते हैं बेटा, स्टार मार्क कर देते हैं। चलो हम्म, बताओ, सोचो, ये बढ़िया सवाल है, ये बढ़िया सवाल है, यहाँ पे बेटा सोचना पड़ेगा, यहाँ पे सोचना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। बोल रहे मोल फ्रैक्शन निकालना है सल्यूट का 30% वेट बाय वेट, 30% वेट बाय वेट NaOH है। मेरी बात सुनो, मुझे फटाफट से पहले चैट सेक्शन में बताओ, 30 ग्राम वेट बाय वेट है, इसका मतलब क्या है ये बता दो मेरे को चैट सेक्शन में, और तो मुझे कुछ जानना ही नहीं है, और मुझे कुछ जानना ही नहीं है, आप बस मुझे ये बता दो 30% वेट बाय वेट का मतलब क्या है, चैट सेक्शन में ये बता दो। क्या इसका मतलब ये है 100 ग्राम सोल्यूशन लेता हूँ अगर मैं, तो उसमें 30 ग्राम सल्यूट है, बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। और सल्यूट इस केस में कौन है बेटा, NaOH। सल्यूट इस केस में कौन है बेटा, NaOH है, हाँ या ना।
सही है ना, बिल्कुल सही है। अब 100 ग्राम सोल्यूशन है, 30 ग्राम बेटा सल्यूट है, तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ 70 ग्राम क्या होगा, सॉल्वेंट होगा। 70 ग्राम क्या होगा बेटा, सॉल्वेंट होगा। अब क्वेश्चन जरा आराम से पढ़ो, मुझे बताओ सॉल्वेंट कौन है, मुझे बताओ सॉल्वेंट कौन है। देखो कुछ नहीं दे रखा है क्वेश्चन में, अगर कुछ भी नहीं दे रखा हो तो सॉल्वेंट बेटा क्या लोगे, पानी लोगे। क्या लोगे बेटा, पानी लोगे। एक्वस सोल्यूशन मानो, क्या मानोगे, एक्वस सोल्यूशन मानोगे, एक्वस सोल्यूशन मानोगे। ठीक है सर। अब देखो पिक्चर पता है क्या बन चुकी है। अब देखो, अब तो क्वेश्चन सॉल्व हो गया है, अब क्वेश्चन सॉल्व हो गया है। क्या है, 30 ग्राम NaOH है आपके पास और आपके पास 70 ग्राम पानी है। ये है पिक्चर अभी। 30 ग्राम NaOH है, 70 ग्राम वाटर है। बोल रहा है मोल फ्रैक्शन बताओ NaOH का, मोल फ्रैक्शन बताओ NaOH का। अब तो सवाल अब दिख रहा है कि कैसे करोगे सवाल, अब कैसे करोगे फटाक से बताना जरा, अब बताना जरा कैसे करोगे क्वेश्चन को, अब बताना जरा कैसे करोगे। अरे मासेस आ गए दोनों के, मासेस आ गए तो मोल्स निकाल लो ना यहां से बेटा, मोल्स निकालो, इसके मोल्स निकालो कैसे। गिवन मास कितना है 30, मोलर मास बेटा 40 आएगा, इसका निकाल लेना, थ्री बाय फोर आ गए moles, three by four, three by four आ गए मोल्स। अब इसके मोल्स निकाल लो, इसके मोल्स निकाल लो कैसे, मास कितना बेटा 70 अपॉन मोलर मास कितना बेटा 18, 18। अब काटा पीटी करो, शायद 18 इंटू कटेगा क्या, कटेगा क्या, कट रहा है क्या, 18 से 70 जाता है क्या, नहीं जाएगा बेटा, नहीं जाएगा, नहीं जाएगा, नहीं जाएगा, नहीं जाएगा, नहीं जाएगा ना, मतलब वैसे प्रॉपर अच्छी तरीके से नहीं कटेगा ना, अच्छी तरीके से नहीं कटेगा ना। हम्म, 18 इंटू टू क्या होता है बेटा, 36, 36 इंटू टू करो तो कितना जाएगा, 72 जाएगा, है ना, 72 जाएगा। तो मतलब प्रॉपर नहीं कट रहा है, 70 लिखा हुआ है, 72 से कटेगा, है ना, 72 से कटता। चलो कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, है ना, कैलकुलेशन आएगा ना, कोई दिक्कत नहीं, मेथड तो जान गए। अब देखो मोल फ्रैक्शन किसका पूछा है आपको, NaOH का। तो अगर मोल फ्रैक्शन NaOH का लिखना है तो क्या लिखूंगा, मोल्स NaOH के upon total moles. Total moles किसके, NaOH के और पानी के, दोनों के ऐड कर दो, दोनों को ऐड कर दो। तो NaOH के कितने मोल्स हैं, NaOH के कितने मोल्स हैं बेटा, थ्री बाय फोर। NaOH के कितने मोल्स हैं बेटा, three by four, three by four plus पानी के कितने हैं, सेवेंटी अपॉन एटीन। सॉल्विंग कर लोगे, सॉल्विंग कर लोगे ना बेटा, सॉल्विंग कर लेना, सॉल्विंग कर लेना, सॉल्विंग कर लेना, ठीक है। इसका लगभग लगभग आंसर फोर जीरो पॉइंट वन सिक्स आएगा, जीरो पॉइंट वन सिक्स आएगा, जीरो पॉइंट वन सिक्स आएगा, ठीक है। सॉल्विंग कर लेना आप लोग, सॉल्विंग कर लेना, जीरो पॉइंट वन सिक्स आएगा इसका आंसर, ठीक है, जीरो पॉइंट वन सिक्स आएगा इसका आंसर, कर लेना है ना, है ना, इतना तो कर लेते हो यार आप लोग। मैथ्स बेटा फेवरेट सब्जेक्ट था ना आपका, बताओ, मैथ्स फेवरेट सब्जेक्ट था ना आप लोगों का, बताओ।
हम्म? अरे नहीं सर, क्या बात कर रहे हो, मैथ्स तो हमारा मन करता तो छठी क्लास में ही छोड़ देते, वो तो स्कूल वालों ने छोड़ने नहीं दिया हमें, वरना छठी में ही छोड़ देते। दसवीं तक पढ़ाई हमने मैथ्स फिर, हाँ दसवीं तक पढ़ी है हमने, है ना। और कुछ कुछ बच्चे तो बेटा इतने डेयर डेविल होते हैं, बायो और मैथमेटिक्स दोनों ले लेते हैं, हाँ। नहीं नहीं नहीं, हम तो डॉक्टर भी बनेंगे, इंजीनियर भी बनेंगे, ऐसे कैसे, कोई फील्ड नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। आ जाओ आ जाओ, मोलारिटी की बात करते हैं। नेक्स्ट क्या है बेटा, नेक्स्ट क्या है, मोलारिटी। मोलारिटी की बात करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कॉन्सेंट्रेशन नाम क्या है, मोलारिटी, ठीक है, ठीक है। चलिए मोलारिटी कैसे निकालते हैं, मोलारिटी कैसे निकालते हैं, मोलारिटी निकालते हैं number of moles of solute. सुनना ध्यान से, सुनना ध्यान से, फॉर्मूला बता रहा हूं बेटा मोलारिटी का। कैसे निकालते हैं molarity, number of moles of solute, मतलब जो सल्यूट है उसके मोल्स न्यूमरेटर में लेना, जो सल्यूट है उसके मोल्स कहां लेना, न्यूमरेटर में लेना। डिवाइड करना बेटा वॉल्यूम किसकी, सॉल्यूशन की, वॉल्यूम सॉल्यूशन की, किसमें बेटा, लीटर में, किसमें बेटा, लीटर में। आई बात समझ में? Number of moles of solute numerator में, वॉल्यूम सॉल्यूशन की डिनोमिनेटर में। सॉल्यूशन की जो वॉल्यूम लेनी है वो किसमें लेनी है बेटा, लीटर में लेनी है। किसमें लेनी है बेटा, लीटर में लेनी है। आई बात समझ में, आई बात समझ में? अच्छा देखो, जितने भी यार हमारे जो एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं लैब में, है ना, लैब में जितने भी एक्सपेरिमेंट होते हैं वो किसमें, उसमें जो वॉल्यूम होती है वो किसमें होती है, एमएल में होती है। कैसे? जो एक्सपेरिमेंट करते हो वो टेस्ट ट्यूब में करते हो ना, जो एक्सपेरिमेंट करते हो वो किसमें करते हो बेटा, टेस्ट ट्यूब में करते हो। ऐसे थोड़ी ना बेटा बड़ी सी टंकी लेते हो, उसमें बेटा बहुत सारा पानी डालते हो, बहुत सारा सोल्यूशन बनाते हो, ऐसे थोड़ी ना एक्सपेरिमेंट होता है। जो भी एक्सपेरिमेंट होता है वो किसमें होता है बेटा, टेस्ट ट्यूब में होता है। टेस्ट ट्यूब में कितनी वॉल्यूम जाएगी, एमएल में ही जाएगी, लीटर में तो नहीं जाएगी। किसमें जाएगी बेटा, एमएल में ही जाएगी, एमएल में ही जाएगी। तो अगर सपोज करो, अगर सपोज करो वॉल्यूम एमएल में है तो क्या करना है, सुनना ध्यान से, न्यूमरेटर तो सेम है, न्यूमरेटर तो बेटा क्या है, सेम है, न्यूमरेटर तो सेम है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। अपॉन वॉल्यूम किसकी लेनी है हमेशा, सॉल्यूशन की। अगर सपोज करो एमएल है तो इसको लीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। एमएल में अगर वॉल्यूम दे रखी तो इसे लीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। कैसे करोगे बेटा लीटर में कन्वर्ट, कैसे करोगे लीटर में कन्वर्ट, सिंपली इसे हजार से डिवाइड करो, आया ना। अरे अगर एमएल में दे रखा है लीटर में कन्वर्ट करना है तो हजार से डिवाइड करोगे ना, हाँ जी बिल्कुल सही है। तो ये जो हजार से आपने जो डिवाइड करा है ये कहां चले जाएगा, ऊपर चले जाएगा, और ये हजार से मल्टीप्लाई हो जाएगा ये टर्म। तो क्या मैं, मैं डायरेक्ट लिख दूं, ये जो हजार है ये ऊपर चले जाएगा, है ना। जब आप सॉल्विंग करोगे, मैथमेटिक्स लगाओगे, आपका फेवरेट सब्जेक्ट यूज करोगे, तो ये हजार क्या करेगा बेटा, ऊपर चले जाएगा, ऊपर चले जाएगा तो यहाँ पे हजार से न्यूमरेटर हजार से मल्टीप्लाई हो जाएगा। लिख दूं, डायरेक्ट लिख दूं, पक्का ना, बुरा तो नहीं मानोगे सर, तो नहीं खुजाते रहोगे बेटा पंद्रह मिनट तक ये हो गया गया।
है ना, कुछ नहीं, ये बस ये जो आपने एमएल को लीटर में कन्वर्ट किया ना बेटा, तो ये हजार ऊपर चले गया, ये हजार ऊपर चले गया, ठीक है। तो ये इसको हटा दो, ठीक है, इसको हटा दो और इसको बेटा हजार से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आई बात समझ में, आई बात समझ में, आई बात समझ में, आई बात समझ में। क्वेश्चन करें, क्वेश्चन करें बेटा, क्वेश्चन करें, आ जाओ क्वेश्चन करते हैं हम लोग, है ना। चलिए क्वेश्चन करते हैं कुछ, है ना। क्वेश्चन सही ना बेटा, क्वेश्चन सही तो मजा आता है सर, है ना। थ्योरी वेरी तो सर होती ही रहती है, थ्योरी का क्या है, हमको सर क्वेश्चन कराओ, भारी भारी क्वेश्चन कराओ, भारी भारी क्वेश्चन कराएंगे बेटा। और आज भारी भारी फॉर्मूले भी आने वाले हैं। तैयार होना यार इन सबके लिए, ढंग से प्रिपरेशन करने के लिए तैयार रहिए ना, ढंग से प्रिपरेशन करने के लिए तैयारी। 30 ग्राम यूरिया है, है ना, यूरिया का फॉर्मूला लिख दिया इस बार, ठीक है। Is dissolved to produce, to produce, धीरे धीरे लेवल बढ़ाएंगे ना, 200 ml solution is dissolved to produce 200 ml solution. Calculate, क्या बेटा, कैलकुलेट, कैलकुलेट बोल रहा है बेटा, कैलकुलेट करना है आप लोगों को परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम और मोलारिटी। कॉलोनी में बेटा टिकलियां फोड़ रहा है कोई बच्चा, चलिए करिए, टिकलियां होती है ना बेटा वह टा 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 टा। हम्म, चलो उसको भी बिठाता हूं बेटा ऑनलाइन पढ़ाई का, है ना। चलो ये करिए, 30 ग्राम यूरिया का दे रखा है, is dissolve to produce 200 ml solution है। कैलकुलेट, कैलकुलेट दो चीजें दे रखी है, कैलकुलेट दो चीजें बोल दे रखी है। चलो चलो बताओ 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 बताओ, करिए। पहले आप पहला वाला करो पोर्शन, पहले आप पहला वाला करो पोर्शन। चलिए बताइए, परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम बोल रहा है बेटा, परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम बोल रहा है, परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम। अब फिर आपको मैं पीवाईक्यू भी करवाता हूं कुछ, है ना, पीवाईक्यू भी करवाता हूं कुछ मैं आपको। ठीक, देखो क्या बोल रहा है आपको, आपको बोल रहा है परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम निकालो, परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम। ये बड़ा आसान है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, बड़ा आसान है। कैसे, वेट किसका लो, सॉल्यूट का, वॉल्यूम किसकी लो, सॉल्यूशन की, और क्या करो, 100 से मल्टीप्लाई, बोलो हाँ या ना।
बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, बिल्कुल सही है। सल्यूट का कितना वेट दे रखा है? सल्यूट का दे रखा है सर वेट 30 ग्राम। सल्यूट का वेट कितना दे रखा है? 30 ग्राम। तो 30 डाल दो बेटा न्यूमरेटर में। वॉल्यूम कितनी दे रखी है? वॉल्यूम दे रखी है आप लोगों को 200 ml। वॉल्यूम दे रखी है 200 ml, बिल्कुल सही है। तो 200 डाल दो बेटा डिनोमिनेटर में। 100 से क्या कर दो बेटा मल्टीप्लाई, 100 से क्या कर दो मल्टीप्लाई। क्या 15% आ रहा है? जरा देखें चैट सेक्शन सही है ना सभी बच्चों का? ओ हो हो, आप सभी लोग सही हो, बधाई हो, बधाई हो बेटा, बधाई हो देवी और सज्जनों, बधाई हो। सही, पहला सही है ना, ठीक है। सेकंड पे चले, मोलारिटी करते हैं ना। अब देखो धीरे धीरे लेवल बढ़ाएंगे ना, ऐसे धीरे धीरे लेवल बढ़ाएंगे, ठीक है। मोलारिटी क्या होती थी? मोलारिटी क्या होती थी? मोलारिटी, मोलारिटी होती थी नंबर ऑफ मोल्स किसके? सल्यूट के, अपॉन वॉल्यूम किसका? सॉल्यूशन का। अगर सपोज करो एमएल में है तो क्या मैं ऊपर हजार से मल्टीप्लाई कर दूं? क्या मैं ऊपर हजार से मल्टीप्लाई कर दूं? क्या मैं ऊपर हजार से मल्टीप्लाई कर दूं? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। अब यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, आपको बेटा 30 ग्राम यूरिया दे रखा है, आपको बेटा दे रखा है 30 ग्राम यूरिया, तो यहां से नंबर ऑफ मोल्स निकाल लो ना यार। Given mass upon molar mass, molar mass urea का 60 होता है, याद करो कितना होता है बेटा, हाफ आ गए मोल्स, हाफ आ गए मोल्स। अब तो वैल्यू डाल दो, हाफ यहां पे, वॉल्यूम कितनी दे रखी है बेटा 200, 1000 से मल्टीप्लाई कर दो, हजार अपॉन चार सौ, हजार अपॉन चार सौ, हजार अपॉन चार सौ, five by two which is two point five, which is two point five. हाँ जी, प्रियंका जी बोल रही है सर यूनिट क्या होती है? हम्म, यूनिट क्या होती है? तो यूनिट देखो आपको इस फॉर्मूले में ही मिल जाएगी, फॉर्मूले में ही मिल जाएगी। क्या ऊपर मोल्स है? हाँ जी। क्या नीचे वॉल्यूम है? किसमें? लीटर में। तो यूनिट क्या दिख रही है आपको? ऊपर बेटा मोल दिख रहा है, नीचे बेटा लीटर दिख रहा है। मोल लीटर दिख रही है, मोल पर लीटर दिख रही है, मोल पर लीटर दिख रही है, तो यहां पे लिख दो बेटा मोल पर लीटर, मोल पर लीटर। या फिर कई बार, कई बार इसे और क्या लिखाते हैं, कई बार इसे हम और क्या लिखते हैं बेटा, 2.5 कैपिटल एम भी लिख देते हैं। कैपिटल एम का मतलब क्या है? मोलारिटी। कैपिटल एम का मतलब क्या है? मोलारिटी है। सही है, बताओ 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 बताओ, करेक्ट करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है, ठीक है, ठीक है। अच्छा ये सुनो ध्यान से, कहीं पे भी अगर मोलर वर्ड लिखा हुआ है, सुनना ध्यान से, कहीं पे भी अगर मोलर वर्ड लिखा हुआ है तो इसका मतलब मोलारिटी कितनी है? वन एम, वन एम।
कहीं पे भी अगर सेमी मोलर लिखा है, सेमी मोलर, तो मोलारिटी कितनी हो जाती है बेटा? हाफ। कहीं पे भी बेटा डेसी मोलर लिखा है तो मोलारिटी कितनी होती है बेटा? वन बाय टेन। मोलारिटी कितनी होती है बेटा? वन बाय टेन। ठीक है जी, याद रहेगा, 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 है ना, याद रहेगा ये सारी चीजें। ठीक है, ठीक है, बताओ। ठीक है, लास्ट कॉन्सेंट्रेशन टर्म की तरफ बढ़ते हैं, उसके बाद मैं आपको कुछ क्वेश्चन कराता हूं और एक बहुत बहुत शानदार फॉर्मुलेज देता हूं आपको, है ना, मैं बहुत शानदार फॉर्मूले देता हूं। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक। मोलालिटी लास्ट क्या बची है बेटा? मोलालिटी। यहां देखिए स्मॉल एम से डिनोट कर रहे हैं, कैसे डिनोट कर रहे हैं बेटा? स्मॉल एम से डिनोट कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है, यहां देखो, यहां देखो क्या होती है मोलालिटी, क्या होती है मोलालिटी? सुनना आप ध्यान से, सुनना आप ध्यान से, है ना, उसके बाद मैं कुछ क्वेश्चन कराता हूं आप लोग, है ना, उसके बाद मैं आपको क्वेश्चन कराता हूं। क्या होती है? नंबर ऑफ मोल्स किसके? सल्यूट। न्यूमरेटर में तो बेटा सल्यूट ही आएगा, न्यूमरेटर में तो बेटा हमेशा सल्यूट ही आएगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। न्यूमरेटर में हमेशा क्या आएगा? सल्यूट आएगा, बिल्कुल ऐसा ही है। इस बार सुनना, डिनोमिनेटर में क्या आता है, बड़ा ध्यान से सुनना बेटा, कलर अपन चेंज करके लिखेंगे, कलर चेंज करके लिखेंगे। डिनोमिनेटर में क्या आता है? वेट, किसका? सॉल्वेंट का। ध्यान से सुनना, किसमें? केजी में। बड़े ध्यान से सुनिए, बड़े ध्यान से सुनिए। अब तक सारी की सारी कॉन्सेंट्रेशन टर्म में डिनोमिनेटर में क्या आ रहा था? सॉल्यूशन आ रहा था। लेकिन इस बार पहली कॉन्सेंट्रेशन टर्म आई है जिसमें डिनोमिनेटर में क्या आया है? सॉल्वेंट आया है। तो वेट लेना है किसका? सॉल्वेंट का। वेट लेना है किसका बेटा? सॉल्वेंट का। आई बात समझ में? किसमें लेना है? केजी में लेना है। किसमें लेना है? केजी में लेना है। लेकिन जनरली, जनरली जो आपके एक्सपेरिमेंट्स होते हैं उसमें जो मास होता है वो किसमें होता है बेटा? ग्राम में। मास किसमें होता है बेटा? ग्राम में होता है। तो सपोज करो मास आ गया ग्राम में, देखो न्यूमरेटर में तो कुछ चेंज नहीं आएगा, मोल्स तो आपको लेने ही है, number of moles of solute तो आपको लेने ही लेने हैं, बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है। लेकिन सपोज करो आपको जो सॉल्वेंट का वेट है वो ग्राम में दे दिया है, सॉल्वेंट का वेट किसमें ले लिया बेटा? ग्राम में ले लिया है। तो यहां पे देखो, यहां पे देखो वेट किसका बेटा? सॉल्वेंट का, किसमें ले लिया है? ग्राम में ले लिया है। तो बेटा ग्राम में नहीं, उसे क्या करना पड़ेगा? केजी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो क्या केजी में कन्वर्ट करने के लिए मैं इसे हजार से डिवाइड कर दूं?
बताना हजार से डिवाइड कर दूं? हाँ जी। तो क्या ये हजार ऊपर चले जाएगा? बताओ जरा, क्या ये हजार ऊपर चले? सेम सेम जो मोलैरिटी में करा था वो ही अभी भी हम यहाँ पे कर रहे हैं। तो न्यूमरेटर में सिंपली आप हजार से मल्टीप्लाई कर दीजिए। देख लो ध्यान से, देख लो ध्यान से, देख लो ध्यान से, देख लो ध्यान से, देख लो, आराम से देख लो बेटा, आराम से देख लो, आराम से देख लो, ठीक है, ठीक है, सही है। हम्म, मोलालिटी का फॉर्मूला आया। बस ध्यान रखना कि नीचे क्या लिया है, वेट ऑफ सॉल्वेंट लिया है, किसमें, केजी में। वेट ऑफ सॉल्वेंट लिया है किसमें, केजी में। सॉल्यूशन का वेट नहीं लेना है, सॉल्वेंट का लेना है, सॉल्वेंट का लेना है, ठीक है। क्वेश्चन करते हैं, दो क्वेश्चन कराता हूं उसमें मैं आप लोगों को सारी चीजें दिमाग में फीड हो जाएंगी। दो क्वेश्चन कराता हूं, ठीक है, दो क्वेश्चन कराता हूं, सारी चीजें बेटा दिमाग में फीड हो जाएंगी। क्या चीज, क्या चीज, देखिए 360 ग्राम है किसका, ग्लूकोज का, ठीक है, are added in water, are added in water to produce, to produce 1.36 kg of solution. ओ हो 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 हो, अच्छा सर फंसा रहे हो, फंसा रहे हो, फंसा रहे हो, कैलकुलेट मोलालिटी, ठीक है, चलो देखें, देखें, चलिए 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 चलिए, बताइए, बताओ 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 बताओ, चलो बताओ, करो, बताइए, हम्म, बताओ, क्वेश्चन सॉल्व करो, क्वेश्चन सॉल्व करो। ग्लूकोज है, फॉर्मूला तो ध्यान होगा हमें, फॉर्मूला तो ध्यान होगा हमने तो बेटा आज तो लास्ट लेक्चर है मोल का, खत्म हो गया है मोल, है ना। नेक्स्ट क्लास में हम लोगों को स्टेट्स ऑफ मैटर स्टार्ट करना है। C six H twelve O six, formula क्या होता है, C six H twelve O six, C six H twelve O six. Molar mass कितना होता है बेटा, मोलर मास कितना होता है बेटा, 180। कितना होता है बेटा, 180, बिल्कुल सही है। तो क्या आप ग्लूकोज के मोल्स निकाल सकते हो? क्या आप ग्लूकोज के मोल्स निकाल सकते हो? क्या आप ग्लूकोज के मोल्स निकाल सकते हो? बिल्कुल निकाल सकते थे। गिवन मास 360, मोलर मास 180, क्या दो मोल आ गए हैं? ध्यान से देखो बेटा, क्या दो मोल आ चुके हैं? क्या दो मोल आ चुके हैं? क्या दो मोल आ चुके हैं? बिल्कुल करेक्ट। क्या दो मोल आ चुके हैं? बिल्कुल करेक्ट है। आप सुनना ध्यान से, अगर आपको मोलैलिटी निकालनी है, स्मॉल एम से डिनोट करते हैं मोलैलिटी को, स्मॉल एम से डिनोट करते हैं मोलैलिटी को, ठीक है, ठीक है। क्या होता है बेटा, नंबर ऑफ मोल्स सॉल्यूट के अपॉन वेट सॉल्वेंट का, किसका लेना है? सॉल्वेंट का। अगर सपोज करो ग्राम में लिया है तो क्या हजार से मल्टीप्लाई कर दूं? क्या हजार से मल्टीप्लाई कर दूं? बिल्कुल सही है। अब ध्यान से सुनो, सल्यूट है 360 ग्राम, सॉल्यूशन है 1.36 केजी, तो क्या मैं ये लिख सकता हूं? बताना मुझे। वेट सल्यूट का प्लस वेट सॉल्वेंट का इज वेट सॉल्यूशन का, क्या हम ये लिख सकते हैं क्या? क्या हम ये लिख सकते हैं क्या? बताओ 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 बताओ। क्या वेट ऑफ सल्यूट का 360 दे रखा है? हाँ जी। सॉल्वेंट का नहीं पता, निकाल लेते हैं। सॉल्यूशन का दे रखा है one point one point three six K G, इसको ग्राम में कर लो, 1360 ग्राम में कर लिया, ग्राम में कर लिया। तो क्या वेट ऑफ सॉल्वेंट हजार आता हुआ दिख रहा है? हजार ग्राम दिख रहा है? बताइए जरा, हजार ग्राम दिख रहा है? हजार ग्राम दिख रहा है? अब कुछ नहीं, बस इधर वैल्यू डाल दो, अब कुछ नहीं, इधर वैल्यू डाल दो। नंबर ऑफ मोल्स कितने निकालने बेटा? दो। सॉल्वेंट का मास कितना बेटा? हजार ग्राम, और ऊपर भी बेटा हजार है, हजार से हजार कैंसिल, आंसर क्या बेटा? दो। आंसर क्या बेटा? दो। अब यहाँ पे दो क्या बोलते हैं? दो मोलल, है ना। हाँ, इसमें बेटा थोड़ा सा ऐसा लगता है कि तुतला रहे हैं, है ना। मोलल, मोलल, मोलालिटी, क्या है बताइए? मोलालिटी, समझे बेटा? है समझे बेटा? मोलालिटी है, मोलालिटी, समझे? हाँ, तुतलाना पड़ता है इसको समझने के लिए, ठीक है। ये पीडीएफ बेटा मैंने सारे भेज दिए हैं, पीडीएफ बेटा मैंने सारे भेज दिए हैं, है ना। टेलीग्राम चैनल ढूंढ छान मारो, पीडीएफ आपको बेटा सारे मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन करें। दिल मांगे मोर, दिल मांगे मोर, दिल मांगे मोर, दिल मांगे मोर, आया ना, आया ना, अरे आया ना, है हाँ ना, दिल मांगे मोर भैया, दिल मांगे। चल करो क्वेश्चन, करिए क्वेश्चन, चलो। करिए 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 करिए।
करो बेटा करो, फिर बढ़िया फॉर्मूले बताऊंगा चार, है ना, हाँ चार फॉर्मूले बताऊंगा, उन फॉर्मूलों को आज ही याद करना है, उसके बेस पे क्वेश्चन कराऊंगा, पीवाईक्यू करवाऊंगा, ताकि आपको एकदम याद हो जाए आज ही, है ना। चलो चलिए बेटा, हम लोग एकदम उतना ही पढ़ रहे हैं जितना आप लोगों को रिक्वायर्ड है, है ना, मतलब उससे कुछ कहीं कहीं जगह हम लोग उससे ऊपर भी जाएंगे, ठीक है। देखो आलतू फालतू पढ़ने का कोई मतलब नहीं है ना, स्टिक टू योर सिलेबस। जो चीजें आपके सिलेबस में है वो चीजें ढंग से बहुत डिटेल में पढ़ो, है ना, बहुत डिटेल में पढ़ो जो आपके सिलेबस में है ना। पीएचडी बेटा करनी है कभी chemistry में तो हम लोग बेटा फिर neet एग्जाम neet क्लियर करने के बाद करेंगे, ठीक है, अभी नहीं। अभी व्हाट इज इंपॉर्टेंट, अभी your syllabus is very important, ठीक है, सिलेबस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए चलिए, molality of 19.6 percentage weight by weight H2SO4 aqueous solution, इसका आंसर बताइए, इसका आंसर बताइए, इसका आंसर बताइए, इसका आंसर बताइए, आंसर बताइए, आंसर बताइए, चलो आंसर बताइए। देखिए ध्यान से, है ना, देखो आपको है ना कभी भी सुनना ध्यान से, जो मैंने हाईलाइट कर रखा है, क्या आपका ये लिख रखा है 19.6 परसेंटेज वेट बाय वेट लिख रखा है? हाँ जी सर। इसका मतलब क्या है, कोई चैट सेक्शन में मेरे को इतना बता दो, बताओ बस मेरे को चैट सेक्शन में इतना बता दो, 19.6, 19.6 परसेंटेज वेट बाय वेट का मतलब क्या है ये बता दो, ये बता दो, <clears throat> ये बता दो, बताओ बताओ 19.6 परसेंटेज वेट बाय वेट का मतलब क्या है? क्या इसका ये मतलब है अगर मैं 100 ग्राम सोल्यूशन लूं तो उसमें 19.6 ग्राम सॉल्यूट होगा। सॉल्यूट क्या है बेटा? H two S O four. हाँ या ना, आया ना, आया ना, आया ना, आया ना, इतना बता दो, इतना तो देखो हमने अभी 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 एक और सवाल करा था ना, कहां गया, अरे कहां गया, एक और सवाल करा था हमने, अरे कहां चले जाता है सवाल यार, हम्म कहां गया, <laughs> कहां गया था हमने ऐसा सवाल? हाँ यहां किया था ना, देखो यहां किया था ना, जब 30 परसेंटेज वेट बाय वेट था तो अगेन मैंने क्या बोला था, 100 ग्राम सोल्यूशन है तो 30 ग्राम क्या है सल्यूट, 30 ग्राम क्या है बेटा सल्यूट, सही है। यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, 100 ग्राम अगर सोल्यूशन है तो 19.6 ग्राम क्या है सल्यूट, सल्यूट क्या है बेटा H two S O four, solute क्या है बेटा H two S O four. तो अगर बेटा 100 ग्राम सोल्यूशन है, 19.6 ग्राम सॉल्यूट है which is H two S O four, तो क्या मैं ये बोल सकता हूं 80.4 ग्राम सॉल्वेंट होगा विच इज पानी। अरे 100 में से 19.6 माइनस कर दो ना, 100 में से 19.6 माइनस कर दो तो 80.4 आएगा, वो क्या होगा बेटा सॉल्वेंट, वो क्या होगा बेटा पानी।
सही है, करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है। अब सुनो ध्यान से, अब मुझे ये बताओ, अब मुझे ये बताओ 19.6 ग्राम क्या है बेटा H2SO4 का, तो क्या यहां से मैं मोल्स निकाल सकता हूं इसके? क्या यहां से मैं मोल्स निकाल सकता हूं इसके? कैसे निकालूंगा? Given mass 19.6 upon molar mass H2SO4 है, मोलर मास कितना बेटा 98 इंटू नहीं, इंटू नहीं, सॉरी सॉरी, मोल्स निकालने ना, given mass upon molar mass, given mass upon molar mass कितना आ रहा है, कितना आ रहा है बेटा? 0.2 मोल्स आ रहे हैं, 0.2 मोल्स आ रहे हैं, बताओ जरा, 0.2 मोल्स आ रहे हैं, हम्म, बिल्कुल सही है। अब मोलालिटी देखो, अब मोलालिटी देखो क्या होती है बेटा, नंबर ऑफ मोल्स सल्यूट के वेट सॉल्वेंट का, किसमें लें, अगर ग्राम में ले लें, चलो ग्राम में ले लो, ग्राम में लोगे तो हजार से मल्टीप्लाई कर देना, ग्राम में लोगे तो हजार से मल्टीप्लाई कर देना, ग्राम में लोगे तो हजार से मल्टीप्लाई कर देना। तो अब यहां पे देखिए, यहां पे देखिए number of moles of solute कितने बेटा 0.2, वेट ऑफ सॉल्वेंट, अरे पानी का वेट निकाला ना आपने 80.4, 80.4 निकाला आपने, बिल्कुल निकाला, बिल्कुल निकाला, अपॉन 80.4, ठीक है, इंटू हजार कर दो, इंटू हजार कर दो। हाँ या ना? समझ में आया तो बेटा वीडियो को लाइक कर दीजिए फटाफट से, वीडियो को लाइक कर दीजिए फटाफट से। बताओ बताओ बताओ, इसका लगभग लगभग जब आप सॉल्व करोगे तो आएगा 2.48 आएगा, 2.48 आएगा। फटाफट से मुझे बता दीजिए कि हाँ सर समझ में आ गया है, थम्स अप दे दीजिए चैट सेक्शन में कि सर परफेक्ट है, कोई भी समस्या की बात नहीं है। वीडियो को लाइक करके बता दो सर बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है। साइड हट जाए हम थोड़ा सा, बताओ श्रुति बेटा, अपने घर के मसले चैट सेक्शन में सुलझा सुलझा रहे हो आप, हाँ अपने पर्सनल लाइफ, हाँ छोड़ो उसे यार, पढ़ाई पे ध्यान लगाते हैं अभी हम, पढ़ाई पे ध्यान लगाओ, पढ़ाई पे ध्यान लगाओ बेटा, पढ़ाई पे ध्यान लगाओ। NEET, NEET इंपॉर्टेंट है, NEET इंपॉर्टेंट है, NEET इंपॉर्टेंट है, सही है, सही है, सही है, सही है, चलिए ठीक है। हेडिंग डालो, हेडिंग डालो बेटा, हेडिंग डालो, हेडिंग डालो, हेडिंग डालिए, सम इंपोर्टेंट फॉर्मूला, है ना, हेडिंग डालो बेटा। और मुझे आज बेटा शपथ लेनी है आप लोगों को, आज बेटा आप लोगों को शपथ लेनी है कि ये फॉर्मूले आज ही याद करने हैं, ठीक है, ठीक है, है ना। आज बेटा आप लोगों को शपथ लेनी है कि ये फॉर्मूले आज ही याद करने हैं, क्योंकि बेटा टीचर बोलता रह जाता है अरे याद कर लो, याद कर लो, याद कर लो, है ना। NEET के फिर जब 10 दिन पहले हम पूछते हैं कि याद करे थे वो फॉर्मूले, अरे नहीं सर वो तो हमने करे ही नहीं, हम तो सर बात कहाँ मानते हैं सर, हैं, है ना। आज बेटा शपथ लेनी है, ले ली शपथ?
बताइए बताइए, ले ली शपथ? हैं? बताओ, ले ली शपथ? हाँ शपथ लेनी है बेटा, शपथ कि आज ही याद करना है हमें। क्या करना है बेटा? आज ही याद करने हैं, बिल्कुल सही। अब यहाँ देखो, चार फॉर्मूले बताने वाला हूं मैं, चार फॉर्मूले बताने वाला हूं और उसमें फिर मैं बताता हूं कि कैसे डायरेक्ट पीवाईक्यू पूछा जाता है, कैसे डायरेक्ट पीवाईक्यू पूछा जाता है। सबसे पहला कौन सा है? सबसे पहला कौन सा है? Percentage weight by volume. Percentage weight by volume equals to percentage weight by weight into density, into density. साथ साथ में लिखते जाओ, एक कॉपी में ले लो, रफ कॉपी ले लो, जो जो मैं फॉर्मूले लिखते जा रहा हूं आप लोग भी साथ साथ लिखते हुए चलिए। डी क्या है बेटा? डेंसिटी। डी क्या है बेटा? डेंसिटी सॉल्यूशन। डी क्या है बेटा? डेंसिटी किसकी? सॉल्यूशन की। सही है, पहला फॉर्मूला याद हुआ, percentage weight by volume equals to percentage weight by weight into density. क्या ये फॉर्मूला याद हुआ? बताइए, क्या ये फॉर्मूला याद हुआ? हाँ सर। दूसरा फॉर्मूला क्या है? यहां पे देखो बेटा, दूसरा फॉर्मूला क्या है? Molarity equals to 10 into percentage weight by weight into density upon molar mass solute. देखो फॉर्मूले थोड़े से भयंकर हैं, फॉर्मूले थोड़े से बड़ा गजब हैं, याद करने हैं, याद करने हैं, याद करने हैं। 10 into percentage weight by weight into density upon mm of solute. mm of solute क्या बेटा? Molar mass solute. mm of solute क्या बेटा? Molar mass solute, molar mass solute. ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है सर। दूसरा फॉर्मूला भी है, धीरे धीरे हजम होगा, है ना, धीरे धीरे हजम होगा, ठीक है। और दो फॉर्मूले हैं, कौन से हैं सर? यहां देखिए, यहां देखो, यहां देखो। अब एक फॉर्मूला है जो मोलालिटी और मोलारिटी को रिलेट करता है, ठीक है। यहां देखो, मोलालिटी इक्वल्स टू हजार इंटू एम, हजार इंटू मोलारिटी, कैपिटल एम क्या होती है बेटा? मोलारिटी होती है, divided by thousand D minus M into molar mass solute, molar mass solute. यहां देखो, यहां देखो, बताइए, यहां देखो, फॉर्मूले थोड़े से गजब है, है ना, है ना, फॉर्मूले थोड़े से गजब है, फॉर्मूले थोड़े से गजब हैं, लेकिन हमको ये चीज याद करनी पड़ेगी बेटा। कैपिटल एम क्या है? कैपिटल एम क्या है? मोलारिटी। मैं भी आपको बताता हूं डायरेक्ट कैसे क्वेश्चन पूछते हैं, डायरेक्ट इसमें से कैसे क्वेश्चन आते हैं वो मैं आपको बताता हूं, ठीक है। Capital M is molarity, small m is molality, small m is molality, ठीक है। डी क्या है बेटा? डेंसिटी है। एमएम ऑफ सॉल्यूट क्या है बेटा? मोलर मास सॉल्यूट का, मोलर मास सॉल्यूट का, ठीक है सर। लास्ट फॉर्मूला और क्या है? लास्ट फॉर्मूला है मोलालिटी और मोल फ्रैक्शन को रिलेट करता है। Molality equals to mole fraction solute, into हजार upon mole fraction solvent into molar mass solvent. MM of solvent क्या है बेटा? एमएम ऑफ सॉल्वेंट क्या है बेटा? Molar mass solvent. एक बार थम्स अप दो कि हाँ ठीक है सर, है ना, थोड़े से तो टिपिकल लग रहे हैं फॉर्मूले, थोड़े से तो टिपिकल लग रहे हैं फॉर्मूले, थोड़े से तो टिपिकल लग रहे हैं, लेकिन, लेकिन ठीक है, याद करे जा सकते हैं, याद करे जा सकते हैं। बताइए, बताइए, है ना, तो टिपिकल तो है, टिपिकल है, टिपिकल है, लेकिन याद तो देखो करे जा सकते हैं। ये हम लोगों को याद करने ही है, ये हम लोगों को बेटा याद करने ही है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। लास्ट वाला देखो, लास्ट वाला देख लो। Mole, mole, molality equals to mole fraction of solute into हजार upon mole fraction of solvent into molar mass solvent का, ठीक है, ठीक है। क्वेश्चन कराऊं, क्वेश्चन कराऊं। 2011 में सवाल आया है, 2011 में सवाल आया है, 2011 में सवाल आया है। डायरेक्ट आपको क्वेश्चन कराता हूं, ठीक है, क्वेश्चन कराता हूं। चलो 2011 का सवाल करो पहले, डायरेक्ट सवाल, इन्हीं फॉर्मूले पे सवाल है। क्या बोल रहा है? Find mole fraction, mole fraction of solute in one molal aqueous solution. Question करिए, चलो चलो 2011 में डायरेक्ट सवाल है, डायरेक्ट सवाल है इन, इन टॉपिक से। बेटा डीपीपी का तो अभी कोई सीन नहीं है, है ना, बहुत सारे बच्चे डीपीपी का बोल रहे हैं, डीपीपी का तो यार अभी कोई सीन नहीं है। आ, मैं आपसे, मैं आपको प्रैक्टिस सेशन लगा दूंगा इसका, ठीक है, मैं आपको बेटा प्रैक्टिस सेशन लगा देता हूं इसका, ठीक है, प्रैक्टिस सेशन लगा देता हूं मैं इसका आपकी, ताकि वहां पे प्रैक्टिस हो जाए, मेरे सामने ही आप लोग क्वेश्चन कर लोगे तो आपकी एक बढ़िया प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। चलिए चलिए क्वेश्चन करो, ये क्वेश्चन प्रैक्टिस, प्रैक्टिस सेशन लगा दूंगा इसका ना, प्रैक्टिस सेशन लगा दूंगा, ठीक है, जिसमें हम लोग बढ़िया प्रैक्टिस कर लेंगे। देखो, क्या आपको मोल फ्रैक्शन पूछ रहा है? हाँ जी। क्या आपको मोलालिटी दे दी है? हाँ जी। तो क्या ये फोर्थ फॉर्मूला रिलेट कर पा रहे हो? मोलालिटी और मोल फ्रैक्शन को कौन रिलेट कर रहा था? मोलालिटी और मोल फ्रैक्शन को कौन रिलेट कर रहा था? ये फोर्थ फॉर्मूला, फोर्थ फॉर्मूला। तो लिखो पहले फॉर्मूला, देखो याद नहीं होगा ना बेटा, है ना, तो बेटा बहुत बड़े चक्कर में फंस जाओगे, फिर यही सवाल करने में आपको 10 मिनट लग जाएंगे NEET के पेपर में, फिर बोलोगे कि सर टाइम नहीं बचा था, है ना। तो फॉर्मूला इसलिए आप लोगों को बोल रहे हैं याद करने के लिए, ताकि टाइम बहुत बचे आप लोगों का NEET के एग्जाम में। मोलालिटी कितनी दे रखी है सर? एक दे रखी है। सल्यूट, सल्यूट का मोल फ्रैक्शन निकालना है, क्या एक्स मान लूं?
क्या सल्यूट का मोल फ्रैक्शन x मान लूं? क्या सल्यूट का मोल फ्रैक्शन x मान लूं? हाँ जी सर, x मान लो, इंटू हजार। अब मेरे को ये बताओ चैट सेक्शन में सॉल्वेंट कौन है, मुझे बताइए चैट सेक्शन में सॉल्वेंट कौन है, बताओ फटाफट से बताओ, चैट सेक्शन में बताओ सॉल्वेंट कौन है, सॉल्वेंट कौन है। यहां पे आपको देख पा रहे हो एक्वस सोल्यूशन है, तो क्या सॉल्वेंट आपको पानी दिख गया? क्या सॉल्वेंट आपको पानी दिख गया? क्या सॉल्वेंट पानी दिख गया? बिल्कुल सही है। क्या सॉल्वेंट पानी दिख गया? सही है सर। तो अगर सल्यूट का मोल फ्रैक्शन x है, सल्यूट का मैं मान लेता हूं मोल फ्रैक्शन x, तो क्या सॉल्वेंट का मैं वन माइनस एक्स बोल सकता हूं? बताओ क्यों? क्योंकि दोनों का ऐड, दोनों को ऐड करोगे, इन दोनों को ऐड करोगे तो वैल्यू कितनी आएगी? वन आएगी। वैल्यू कितनी आएगी? वन आएगी। तो अगर एक का x मान लिया है तो दूसरे का वन माइनस एक्स हम मान सकते हैं, एक का x मान लिया तो दूसरे का हम वन माइनस एक्स मान सकते हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, ये आगे बढ़ा वन माइनस एक्स, ठीक है। और मोल फ्रैक्शन सॉल्वेंट, सॉल्वेंट कौन है बेटा? पानी। सॉरी मोल फ्रैक्शन नहीं, molar mass solvent, molar mass बेटा पानी का कितना हो गया? अठारह हो गया। क्या यहां से हम इस x के लिए सॉल्व कर सकते हैं सवाल? क्या हम यहां से ये x निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो देखो सुनो ध्यान से, इन क्वेश्चन में है ना, जो आपके मोल फ्रैक्शन, mole concept के क्वेश्चन होते हैं उसमें जरूरी नहीं कि यार एक ही तरीके से आप क्वेश्चन सॉल्व करो, लेकिन मैं आप लोगों को जो सिखा रहा हूं वो बेस्ट तरीका सिखा रहा हूं जिससे हंड्रेड परसेंट आप लोग क्वेश्चन करेक्ट करके आओगे और विद लेस टाइम ऑल्सो। आप लोग सेम क्वेश्चन को, आप लोग सेम क्वेश्चन को दूसरे तरीके से भी कर सकते हो, मैं मना नहीं कर रहा बेटा, दूसरे तरीके से भी किया जा सकता है, लेकिन this is the best way, this is the best way. जब आप सॉल्व करोगे इसे तो एक्स कितना आएगा? लगभग लगभग आपका zero point zero one seven seven आएगा, लगभग लगभग इतना आएगा, लगभग लगभग इतना आएगा। साइड प्लीज, साइड हो जाते हैं बेटा, साइड हो जाते हैं बेटा, साइड हो जाते हैं, साइड हो जाते हैं, ठीक है, साइड हो गए। बताओ, बताइए, बताइए, क्लियर है, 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 ठीक है। एक और क्वेश्चन करें, एक और क्वेश्चन करें, चलो एक और क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन करते हैं। Find molarity of an aqueous solution, find molarity of an aqueous solution, ठीक है, H two S O four, ठीक है, find molarity of an aqueous solution of 98% weight by weight H two S O four, है ना, ढंग से लिखे ना बेटा पूरा सवाल, which has, which has density of 1.5 gram per ml, चलिए करिए करिए, कल से बेटा नया चैप्टर स्टार्ट हो रहा है ना। <clears throat> हाँ सोनम जी कर लीजिए, बिल्कुल बिल्कुल। कल से बेटा हम स्टेट्स ऑफ मैटर पढ़ रहे हैं, कल से बेटा हम स्टेट्स ऑफ मैटर पढ़ रहे हैं, कल से हम लोग बेटा स्टेट्स ऑफ मैटर पढ़ रहे हैं, ठीक है। नया चैप्टर है, बहुत ढंग से बहुत अच्छे से शुरुआत से फॉलो करिएगा, है ना। बैकलॉग मत आने दो बेटा, छोटे छोटे चैप्टर हैं, चार पांच लेक्चर, चार पांच लेक्चर, उसमें बेटा हम बैकलॉग आने देंगे क्या, है ना, उसमें बेटा थोड़ी ना बैकलॉग आने देंगे, उसमें थोड़ी ना बैकलॉग आने देंगे हम लोग, ठीक है। यहाँ देखो मोलैरिटी है, हाँ जी सर मोलैरिटी है, परसेंटेज वेट बाय वेट दे रखा है, हाँ जी सर। क्या डेंसिटी भी दे रखी है? बिल्कुल दे रखी है, डेंसिटी भी दे रखी है, डेंसिटी भी दे रखी है, डेंसिटी भी दे रखी है। तो यहाँ पे देखो जरा, यहाँ पे देखो जरा, यहाँ पे देखो जरा, यहाँ पे देखो, ये रहा फॉर्मूला। और एक शानदार अनाउंसमेंट करता हूँ अभी आप लोगों के साथ, है ना, शानदार अनाउंसमेंट करता है अभी आप लोगों के साथ। एक सुनना अभी, रुको रुको, करते हैं ना, करते हैं। यहाँ देखो, यहाँ देखो, ये रही मोलैरिटी, ये रही परसेंटेज वेट बाय वेट, ये रहा बेटा डेंसिटी। तो क्या ये वाला फॉर्मूला लगता हुआ दिख रहा है आपको? सेकंड वाला फॉर्मूला लगता हुआ दिख रहा है? तो क्या आप लोगों को ये फॉर्मूला दिख रहा है? Molarity equals to ten into percentage weight by weight into density upon molar mass, किसका? सल्यूट का। हाँ जी बताओ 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 बताओ, सुनिए अब ध्यान से। Molarity equals to ten into percentage weight by weight कितना है बेटा? 98 है। डेंसिटी कितनी है बेटा? 1.5। Molar mass of solute, solute बेटा एच टू एस ओ फोर है, एच टू एस ओ फोर है तो मोलर मास कितना? 98। अब क्या करो बेटा, काटा पीटी काट दो बेटा, दस इंटू वन पॉइंट फाइव, मोलारिटी कितनी आ रही है बेटा? 15। मोलारिटी कितनी आ रही है बेटा? 15। मोलारिटी कितनी आ रही है बेटा? 15। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है जी, ठीक है जी, बताओ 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 बताओ, सही है? हम्म बताइए एक बार थम्स अप देंगे चैट सेक्शन में कि हाँ सर सही है। थम्स अप देंगे चैट सेक्शन में एक बार बताइए मुझे, थम्स अप दे दो, थम्स अप दे दो। हम्म ठीक है, आ गया समझ में? हम्म आया, मजा आया, मजा आया, ठीक है। चलिए चलिए, बस एक लास्ट टॉपिक बचा है, एक लास्ट टॉपिक बचा है, डाइल्यूशन। फटाफट से हेडिंग डालो फिर खत्म करते हैं ऐसा ना। डाइल्यूशन बस 10 मिनट का टॉपिक है, उसके बाद आपका चैप्टर समाप्त। और जो आपका नॉर्मेलिटी रह गई है, सुनो ध्यान से, सुनो ध्यान से, नॉर्मेलिटी रह गई है ना अभी, नॉर्मेलिटी रह गई है, ध्यान है आपको? मैंने आपको क्या बोला था बेटा, नॉर्मेलिटी कहां पढ़ेंगे, नॉर्मेलिटी कहां पढ़ेंगे हम लोग, नॉर्मेलिटी कहां पढ़ेंगे हम लोग, रेडॉक्स में। पूरी चीज कहां पढ़ेंगे बेटा? नॉर्मेलिटी। नॉर्मेलिटी हो गया, एन फैक्टर हो गया, ग्राम इक्विवेलेंट हो गया, लॉ ऑफ केमिकल इक्विवेलेंस हो गया, सारी चीजें हम लोग कहां पढ़ेंगे बेटा? रेडॉक्स में पढ़ेंगे। एक साथ एक ही जगह कर लेंगे, एक साथ एक ही जगह कर लेंगे, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक। मुझे जरा ये बताओ चैट सेक्शन में, देखो 10 मिनट के बाद बची है, 10 मिनट के बाद बेटा आप लोगों का, आप लोगों का चैप्टर समाप्त है ना, तो 10 मिनट के चक्कर में ये नहीं करना है सर बंद बंद ये वो। मानसी पूछ रही है सर पीपीएम और पीपीबी, पीए, पीपीएम और पीपीबी हम पढ़ेंगे बेटा हाइड्रोजन चैप्टर में, ठीक है। चलो यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ देखो डाइल्यूशन होता क्या है, फील लो, फील लो, फील। डाइल्यूशन क्या होता है, डाइल्यूशन क्या होता है, ठीक है। सपोज करो ये कोई सा भी कंटेनर है, ठीक है सर, है ना बेटा, अपने सपने को याद करो कि हमारा सपना NEET है सर, 10 मिनट के आप आधा घंटा पढ़ाओगे ना तो भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। पढ़ने वाला बेटा आधा घंटा भी अभी मैं पढ़ाऊं, एक घंटा भी मैं पढ़ाऊं तो वो पढ़ेगा, ठीक है, क्योंकि उसका सपना बड़ा है, उसका सपना ये नहीं है 10 मिनट का सपना नहीं है उसका, है ना। यहाँ देखिए, ये सपोज करो हमने क्या लिया, सोल्यूशन लिया, बिल्कुल सही है, ये हमने क्या लिया, सोल्यूशन लिया। सपोज करो इस सोल्यूशन की मोलैरिटी M1 है, वॉल्यूम V1 है, है ना, मोलैरिटी M1 है, वॉल्यूम क्या है, V1 है, है ना बेटा। देखो कोई पढ़ाने वाला मिल रहा है तो उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करो, है ना, मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करिए, ठीक है। यहां देखो, यहां देखो सोल्यूशन है, हाँ जी सर, मोलैरिटी कितनी है M1, वॉल्यूम कितनी है V1, बहुत अच्छी बात है सर, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। डाइल्यूशन का मतलब क्या होता है? डाइल्यूशन का मतलब होता है, डाइल्यूशन का मतलब होता है कॉन्सेंट्रेशन को कम करना। डाइल्यूशन का मतलब क्या है? कॉन्सेंट्रेशन को कम करना। बोलते हैं ना बेटा डाइल्यूटेड एसिड है, मतलब इसकी कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज्यादा नहीं है। डाइल्यूशन का मतलब क्या होता है? कॉन्सेंट्रेशन को कम करना होता है, बिल्कुल सही है। तो कॉन्सेंट्रेशन आप लोग कम कैसे करते हो? कॉन्सेंट्रेशन आप कम करते हो by adding water, by adding water. आपने क्या करा बेटा, वाटर वीडब्ल्यू, सपोज करो आपने जो वाटर डाला उसकी वॉल्यूम कितनी डाली बेटा, वीडब्ल्यू। आप सुनना ध्यान से, आप सुनना ध्यान से, क्या, क्या पिक्चर क्या बन रही है, पिक्चर क्या बन रही है बेटा, ये सुनिए। आपका सोल्यूशन है, हाँ जी, मोलैरिटी कितनी है M1, वॉल्यूम कितनी है V1, उसमें आपने क्या डाल दिया बेटा, पानी डाल दिया। कितना पानी डाला, VW, कितना पानी डाला, VW डाला, बिल्कुल सही है। आओ जरा टेबल बनाते हैं, टेबल बनाते हैं हम लोग, है ना, टेबल बनाते हैं। तो सुनना ध्यान से, टेबल हम क्या बना रहे हैं, टेबल हम बना रहे हैं before dilution, before dilution, after dilution. सुनना आप ध्यान से, बिफोर डाइल्यूशन, आफ्टर डाइल्यूशन, ठीक है। टेबल बनाएंगे ना बेटा, टेबल बनेगी, टेबल बनेगी बेटा, टेबल बनेगी, ठीक है, ठीक है, टेबल बनेगी। देखो बिफोर डाइल्यूशन, आफ्टर डाइल्यूशन, ठीक है, सुनना ध्यान से। यहां पे हम क्या क्या लिख रहे हैं बेटा, मोलैरिटी।
वॉल्यूम, ठीक है, ये दो चीजें लिखते हैं, ये दो चीजें आ जाओ यहां देखा। डाइल्यूशन से पहले, डाइल्यूशन से पहले मोलारिटी कितनी है? डाइल्यूशन से पहले मोलारिटी कितनी है? M1। कितनी है बेटा मोलारिटी? M1। कितनी है बेटा मोलारिटी? M1 है, ठीक है, हमने मान रखी है ना, देखो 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 देखो, कंटेनर में हमने मोलारिटी कितनी मान रखी है? M1 मान रखी है। वॉल्यूम कितनी मान रखी है? वॉल्यूम मान रखी है V1, तो वॉल्यूम हो गई आपकी बेटा V1, वॉल्यूम हो गई बेटा आपकी V1, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, देख लो ध्यान से, मोलारिटी M1 हो गई, वॉल्यूम कितनी हो गई बेटा V1 हो गई, ठीक है। डाइल्यूशन के बाद सपोज करो मोलारिटी हो गई आपकी M2, ये हमको M2 ही निकालनी है, जनरली हमको क्या होता है बेटा M2 निकालनी होती है। सपोज करो मोलारिटी कितनी हो गई M2, वॉल्यूम कितनी हो गई, फाइनल वॉल्यूम हो गई बेटा V2, फाइनल वॉल्यूम हो गई V2। अच्छा V2 तो हम देखो डायरेक्टली निकाल सकते हैं, V2 हम बेटा डायरेक्टली निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं? देखो इनिशियली V1 था, हाँ जी, आपने VW डाल दिया। सपोज करो इनिशियली बेटा 500 था, आपने बेटा इसके अंदर 100 ml और ऐड कर दिया, तो क्या फाइनल वॉल्यूम 600 हो गई? क्या फाइनल वॉल्यूम 600 हो गई? बिल्कुल हो गई। तो कैसे निकाला वो? जो V1 था उसमें VW ऐड कर दो। अरे इनिशियली मान लो 500 था, मान लो उसमें बेटा आपने 100 ml और पानी डाल दिया, तो फाइनल क्या हो गई? V2 तो हो गई, फाइनल क्या हो गया बेटा 600 हो गया ना। तो क्या V2 को मैं डायरेक्टली लिख सकता हूं? क्या V2 को मैं डायरेक्टली लिख सकता हूं V1 plus VW, V1 plus VW? बताओ जरा, बताओ जरा, बताओ जरा, देखो ध्यान से, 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 सही है। लास्ट कॉलम में मैं लिखूंगा नंबर ऑफ मोल्स किसके? सल्यूट के। मोल्स किसके? सल्यूट के। मोल्स किसके? सल्यूट के। सुनो ध्यान से, मोल्स सल्यूट के आप लोग कैसे निकाल सकते हो? यहां देखो, यहां देखो, अरे यहां देखो यार, कहां देख रहे हो, यहां देखो, मोलारिटी वाले फॉर्मूले पे चलो, मोलारिटी वाले फॉर्मूले पे चलो। ये मोलारिटी का फॉर्मूला था, हाँ जी सर। अगर मुझे मोल्स निकालने हैं सल्यूट के, तो क्या मैं मोलारिटी और वॉल्यूम को मल्टीप्लाई कर दूं? अरे वॉल्यूम को यहां ले जाओ ना यार, और मोलारिटी और वॉल्यूम को मल्टीप्लाई कर दो, तो आपके पास क्या आ जाएंगे? मोल्स ऑफ सल्यूट। आपके पास क्या आ जाएंगे? Moles of solute. Moles of solute निकालने के लिए क्या करते हो? मोलारिटी और वॉल्यूम को मल्टीप्लाई करिए। तो यहां देखो, यहां देखो, इनिशियली सुनना ध्यान से, इनिशियली आपकी मोलारिटी कितनी है? M1, वॉल्यूम कितनी है? V1। तो क्या आपके मोल्स M1 V1 हो गए?
सही है। क्या इनिशियल, क्या फाइनल मोलारिटी आपकी M2 है, क्या वॉल्यूम V2 है? हाँ जी सर, हाँ जी सर। तो क्या मोल्स M2 V2 हो गए? देख लो, ध्यान से देख लो, ध्यान से देख लो, ध्यान से देख लो, ध्यान से देख लो। इनिशियल मोल्स कितने? Molarity into volume, final moles molarity into volume. सही बात है सर, सही बात है। इनिशियल वॉल्यूम और इनिशियल मोलैरिटी ले ली, फाइनल मोल्स और फाइनल मोलैरिटी और फाइनल वॉल्यूम ले ली, बिल्कुल सही है। और एक बात पक्की है, सुनो ध्यान से, डाइल्यूशन में आपने करा क्या है? डाइल्यूशन में कुछ नहीं, आपने पानी ऐड करा है। डाइल्यूशन में कुछ नहीं, आपने पानी ऐड करा है और सल्यूट के साथ कोई भी छेड़छाड़ी नहीं करी, सिंपली आपने पानी ऐड करा है, सिंपली आपने पानी ऐड करा है। सल्यूट के साथ आपने कुछ नहीं छेड़ा है, ना ही और सल्यूट डाला है, ना ही सल्यूट निकाला है। तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि on dilution, on dilution moles of solute remain same? क्यों बोल सकते हो? क्योंकि बेटा आपने, आपने क्या करा, आपने सिर्फ और सिर्फ पानी डाला। ऐसा थोड़ी ना करा कि आपने सल्यूट डाल दिया या सल्यूट को निकाल दिया, तो सल्यूट के साथ तो आप कुछ छेड़छाड़ी नहीं कर रहे, सल्यूट तो आपको छेड़ ही नहीं रहे हो, आप सिंपली क्या कर रहे हो, पानी डाल रहे हो। तो जितना पहले सल्यूट था उतना ही बाद में सल्यूट है, बट सल्यूट कंसंट्रेशन डिक्रीज, जगदीश बेटा कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है, है ना, वो पानी डालने पे हो रही है, लेकिन जो मोल्स अंदर जितना सल्यूट प्रेजेंट है वो थोड़ी ना चेंज हो रहा है। अरे पहले अगर 10 मोल था तो बाद में भी तो 10 रहेगा, आपने तो सिंपली पानी डाला है ना यार, आपने तो सिंपली पानी डाला है, आपने सल्यूट थोड़ी ना निकाला, ना ही सल्यूट ऐड करा। तो इनिशियल मोल्स कितने थे, M one V one, final mole कितने थे, एम टू वी टू। क्या दोनों बराबर होंगे? क्या दोनों बराबर होंगे? M one V one equals to M two V two. बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। सही है, सही है, आई बात समझ में, आई बात समझ में, आई बात समझ में। M one V one is what, M two V two. M one V one is what, M two V two. Correct, correct. मतलब आपने कुछ मोल्स के साथ कुछ नहीं करा। इनिशियल मोल्स कितने थे, M one V one, final moles कितने थे, एम टू वी टू, दोनों बराबर होंगे क्योंकि आपने ना ही मोल्स ऐड करे हैं ना ही आपने निकाले हैं, तो मोल्स के साथ कोई भी छेड़छाड़ी नहीं करी, तो इट रिमेन सेम, तो दोनों को बराबर कर दिया, दोनों को बराबर कर दिया, दोनों को बराबर कर दिया, दोनों को बराबर कर दिया। बहुत अच्छी बात है सर, बहुत अच्छी बात है। एक आध सर इस पे क्वेश्चन करा देते ना तो एकदम दिल गार्डन गार्डन हो जाता है ना बेटा। हाँ, वॉल्यूम तो बढ़ेगा। अनघा, अन, अनघा बेटा बोल रही हैं वॉल्यूम बढ़ेगा, वॉल्यूम तो बढ़ेगा ही ना यार। अरे यार पानी डाल रहे हो आप, जब पानी डाल रहे हो तो वॉल्यूम तो बढ़ेगा ही, वॉल्यूम तो बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा। चलो मैं यहाँ पे देखो क्वेश्चन बोल रहा है how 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 much water should be How much water should be added in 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 250 ml of deci molar solution. सुनना ध्यान से, बस ये सब खत्म है ना, खत्म है, खत्म है आपका ये लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है। To make it, to make it one by ten molar. चलो ठीक है, ठीक है, चलो करिए, है ना। बाकी मैं बताता हूँ कि रिडॉक्स में हम लोगों को क्या क्या पढ़ना है, बाकी मैं आपको बताता हूँ रिडॉक्स में हम लोगों को क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। वाटर के मोल्स बढ़ेंगे तो सल्यूट के नहीं, वाटर के, वाटर के मोल्स बढ़ेंगे। अरे वाटर ऐड कर रहे हो तो वाटर के मोल्स तो बढ़ेंगे ही, लेकिन solute remain same, solute remain same, ठीक है। चलो ये करो, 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 ये करो। देखो क्या बोल रहा है, how much water should be added in 250 ml of decimolar solution to make it one by hundred molar. सबसे पहली बात, सबसे पहली बात, क्या आपको मोलारिटी का सवाल दिख रहा है ये? क्या आपको मोलारिटी का सवाल दिख रहा है ये? क्या आपको मोलारिटी का सवाल दिख रहा है ये? क्या आपको मोलारिटी का सवाल दिख रहा है ये? मतलब, आ, डाइल्यूशन का, क्या आपको डाइल्यूशन का सवाल दिख रहा है ये? डेसी मोलर का मतलब कितना, वन बाय टेन। तो ध्यान से सुनो, इनिशियल थी वन बाय टेन, फिर हो गई बेटा वन बाय हंड्रेड। तो क्या कॉन्सेंट्रेशन डिक्रीज होती हुई दिख रही है? क्या कॉन्सेंट्रेशन डिक्रीज होती हुई दिख रही है? देखो, अरे कॉन्सेंट्रेशन डिक्रीज होनी है बेटा, वन बाय टेन से वन बाय हंड्रेड जा रहा है, वैल्यू क्या हो रही है, कम हो रही है। कॉन्सेंट्रेशन क्या हो रही है, कम हो रही है। डाइल्यूशन में कम ही तो होती है, डाइल्यूशन में कम ही होती है। लगाओ जरा डाइल्यूशन का फॉर्मूला, क्या फॉर्मूला था, क्या फॉर्मूला था डाइल्यूशन का? M one V one equals to M two V two, यही तो था फॉर्मूला, ये तो था, बिल्कुल सही है। एम वन कितना है, one by ten, V one कितना है, ढाई सौ, देखो दे रखा है, देखो दे रखा है, ढाई सौ एम एल दे रखा है, ढाई सौ एम एल दे रखा है, सवाल में दे रखा है, ठीक है। इक्वल्स टू एम टू कितना बेटा, एम टू कितना, वन बाय सौ, एम टू कितना बेटा, वन बाय सौ, we to कितना बेटा, वी टू को we to लिख दिया। मुझे बताओ वी टू कितना आ रहा है, वी टू कितना आ रहा है, वी टू बेटा काटा पीटी करो, क्या ढाई सौ एम एल आ रहा है, सॉरी ढाई हजार एम एल आ रहा है, ढाई हजार एम एल आ रहा है, क्या ढाई हजार एम एल आ रहा है, बिल्कुल सही है, क्या ढाई हजार एम एल आ रहा है, हाँ बताओ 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 बताओ, फटाफट देखो एक बार, फटाफट देखो। बिल्कुल सही है। तो आपका आंसर क्या हो गया बेटा? ढाई हजार हो गया। आंसर क्या हो गया बेटा आपका? ढाई हजार हो गया ना। आंसर क्या हो गया बेटा आपका? Two point five litre, two five double zero M L, which is what wrong, गलत है ये। ब्लंडर कर दोगे, ब्लंडर, ब्लंडर की गलती नहीं, ब्लंडर की माफी नहीं मिलती है। सवाल पढ़ो क्या बोल रहा है, how much water should be added. क्या V2 final volume थी? क्या V2 final volume थी? हाँ, ये क्या निकली है? ये फाइनल वॉल्यूम निकली है, ये फाइनल वॉल्यूम निकली है। आपसे बेटा पानी पूछ रहा है, आपसे बेटा VW पूछ रहा है। आपने V2 बता दी और आपको लग रहा है अरे सही है सर, अरे सही है, सही है, सही है, अरे नहीं है। क्या था? V2 is V1 plus VW, ये था ना। तो V2 कितना है? ढाई हजार। V1 कितना है? ढाई सौ। अरे तो पानी कितना डाला आपने? पानी डाला two two five zero M L. ये है आपका आंसर, ये है आपका आंसर। सही है, ब्लंडर नहीं करना है जीवन में, ब्लंडर नहीं करने हैं। देखो सुनो ध्यान से, क्वेश्चन समझिए आप, क्वेश्चन समझिए। अगर आपसे पूछता फाइनल वॉल्यूम, सपोज करो आपसे क्वेश्चन में पूछता बेटा फाइनल वॉल्यूम कितनी है, तो आंसर क्या होता आपका? ढाई हजार, ढाई हजार एम एल। तो आंसर क्या होता है बेटा? ढाई हजार एम एल। लेकिन आपसे फाइनल वॉल्यूम नहीं पूछे, आपसे क्या बोले? पानी कितना डाला, एक्स्ट्रा पानी कितना डाला, एक्स्ट्रा पानी कितना डाला आपने वी डब्ल्यू पूछा है। तो आपको इनिशियल वॉल्यूम सब्ट्रैक्ट करनी पड़ेगी, इनिशियल वॉल्यूम सब्ट्रैक्ट करनी पड़ेगी। आ गया है समझ में? वीडियो को लाइक कर देंगे कि हाँ सर समझ में आ गया है, आगे से ये ब्लंडर नहीं होगा, आगे से ब्लंडर नहीं होगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है, सही है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, all right, all right, all right, all right, all right, all right, है ना? हाँ जी, ठीक है। चलो अब देखो, जो भी आपका ये वाला पोर्शन है, कौन सा वाला, जो भी आपका ये पोर्शन है, ये हम लोग बेटा रेडॉक्स में करेंगे। कौन सा? नॉर्मेलिटी, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ ना, नॉर्मेलिटी हो गया, ठीक है। आपके नॉर्मेलिटी से जितने भी सारे रिलेटेड है, जितने भी सारे रिलेटेड है, आपका एन फैक्टर हो गया है ना, इक्विवेलेंट वेट हो गया, ठीक है, law of chemical equivalence, law of chemical equivalence, ठीक है, ये सारी चीजें, आपका mixing of solution, mixing of solution, सारी चीजें कहां कराएंगे हम लोग? रेडॉक्स में पढ़ेंगे। सारी चीजें कहां पढ़ेंगे बेटा? रेडॉक्स में पढ़ेंगे, ठीक है। सारी चीजें कहां पढ़ेंगे बेटा? रेडॉक्स रिएक्शन में पढ़ेंगे, ठीक है। सारी चीजें कहां पढ़ेंगे बेटा? रेडॉक्स रिएक्शन में पढ़ेंगे, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
ठीक है, जेरी बेटा माइनस ही तो किया है यहाँ पे बेटा, ढाई सौ इधर जाएगा तो माइनस होगा ना। ढंग से देखो बेटा, ढंग से देखो, ढंग से देखो, ठीक है। आगे ये बात समझ में। अब पहले मुझे यार फटाफट से बता दो कल के लिए कौन एक्साइटेड है, स्टेट्स ऑफ मैटर नया चैप्टर स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहले तो कमेंट सेक्शन में लिख देना lecture six completed, lecture six mole completed, comment section में भर जाना चाहिए। कल के लिए एक्साइटेड हो, कल के लिए एक्साइटेड हो, कल के लिए एक्साइटेड हो बेटा? स्टेट्स ऑफ मैटर नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, है ना। आ जाओ बेटा, ना लाइव क्लासेस में आ जाइए, जनता नहीं आएगी तो बेटा फिर पता है ना फिर क्या होता है, है ना। ठीक है, है ना। कंटिन्यू करिए आना, कंटिन्यू करिए आना, वरना दिक्कत हो जाती है ना, वरना दिक्कत हो जाती है, ठीक है। मेक श्योर आप लोग रेगुलरली आ रहे हैं, मेक श्योर आप लोग रेगुलरली आ रहे हैं। एटलीस्ट यार जब इतना बड़ा सपना लिया है तो एटलीस्ट हम लोग पांच लेक्चर्स की कंसिस्टेंसी तो दिखा सकते हैं। पांच लेक्चर में बेटा कंप्लीट कर लेंगे, पांच लेक्चर में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है, ठीक है। All right, all right, all right, all right, all right, all right. पांच लेक्चर में आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, पांच लेक्चर में आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए पहले आप मुझे ये फटाफट से बता दो, कंप्लीट बेटा लाइव हो चुका है, देख रहे हो, कंप्लीट कंप्लीट फीचर लाइव हो चुका है। कितने लोगों ने ट्राई करा, कितने लोगों ने ट्राई करा है? गेमिफाइड वे में, क्विज के फॉर्म में आप दूसरे एस्पिरेंट्स के साथ कंपीट कर सकते हो, वो भी one on one, one on one. आपको कुछ नहीं करना बेटा, बस ऐप अपडेट करनी है। आप जैसे ही ऐप अपडेट करोगे आपके पास ये फीचर आपको मिल जाएगा और आप दूसरे बच्चों के साथ कंपीट कर सकते हो। ट्राई किया है ना, मेरे पास बहुत सारा फीडबैक भी आया है और स्टूडेंट्स आर लविंग इट, है ना, स्टूडेंट्स आर लविंग इट, बहुत एंजॉय कर रहे हैं वो इस चीज को, है ना। तो आप लोग भी बेटा ये चीज जरूर करिए। और कंपीट फीचर है, आप वन ऑन वन किसी के साथ भी आप कंपीट कर सकते हो और उसमें क्विज के फॉर्म में कंपीट करोगे, रेटिंग मिलेगी, रेटिंग इंक्रीज होगी, रेटिंग डिक्रीज होगी, बहुत मजा आने वाला है, ठीक है, बहुत मजा आने वाला है, ठीक है। ऐप को अपडेट जरूर कर दीजिएगा, सारी चीजें आप लोगों को मिल जाएंगी, ठीक है। अच्छा, और बेटा अनसेट कर लो, अनसेट, अनसेट बेटा आज आप लोग सिक्स अक्टूबर बेटा लास्ट डेट है, सिक्स अक्टूबर बेटा लास्ट डेट है, स्पार्टन कोड लगाना है, है ना, मुझे बता दीजिएगा आप, इसका भी मैं प्रैक्टिस सेशन लगा दूंगा, इसका भी मैं प्रैक्टिस सेशन लगा दूंगा, ठीक है। सिक्स अक्टूबर आप लोगों की लास्ट डेट है फॉर योर एट्थ अक्टूबर वाला एग्जाम। तो ये चीज सभी को करनी है, ये चीज सभी को करनी है, हंड्रेड परसेंट तक आप लोग स्कॉलरशिप बिल्कुल जीत सकते हो यहां से। चलिए ठीक है, ठीक है। अच्छा, कोई बेटा सीबीएसई की तैयारी कर रहा है तो उसमें बेटा थर्टी सिक्स परसेंट ऑफ मिल रहा है। अगेन आपको क्या करना है, स्पार्टन कोड लगाना है और NEET यूजी प्लस और आइकॉनिक के साथ कंबाइन करके आप सीबीएसई का भी प्लान ले सकते हो।
आज ठीक है, कुछ बेटा बैचेस लॉन्च हुए हैं, न्यू बैचेस आपके फ्रेश बैचेस लॉन्च हुए हैं, आप उन्हें भी डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। स्पार्टन कोड के साथ आपको सारे बैचेस अवेलेबल रहेंगे। ऑफलाइन जाना है, ऑफलाइन बेटा ऑलरेडी सेंटर खुल चुके हैं कोटा में, लखनऊ में, नोएडा में और पटना में। और ये आपके कुछ बैचेस भी हैं, ये आपके कुछ बैचेस भी हैं, ये भी आप लोग यहाँ पे भी बेटा आप लोग एडमिशन स्पार्टन कोड के साथ बिल्कुल प्रॉपर लगा सकते हैं, मैक्सिमम पॉसिबल आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए सरप्राइज बाद में ही बताएंगे ना, सरप्राइज आप लोगों को बाद में बताएंगे, एक शानदार सा वीडियो लॉन्च करेंगे और उसमें आप लोगों को सारी चीजें समझा देंगे। चलिए अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। कल मिलते हैं बेटा नौ, आ, कल मिलते हैं बेटा आठ बजे विद स्टेट्स ऑफ मैटर का first lecture. States of matter के फर्स्ट लेक्चर में कल हम मिलते हैं आठ बजे। Alright, take care, take care, take care, have a great day, have a great day. Video को लाइक कर दीजिएगा बेटा, शेयर करिएगा दोस्तों का, and make sure you subscribe to our channel. Take care, bye bye.